हेलो बच्चों, तो आज हम लोग magnetism and matter का लेक्चर सेवन पढ़ने जा रहे हैं, जिसमें हम लोग पढ़ेंगे properties of diamagnetic substance, paramagnetic substance और फेरोमैग्नेटिक सब्सटेंस। तो ये लेक्चर बिल्कुल थ्योरी है, लेकिन कॉन्सेप्ट बहुत ज़बरदस्त है। तो जो भी बच्चे देखो डायरेक्ट जैसे ये लेक्चर सेवन देख रहे हो बच्चों, और आप चाहते हो कि जो भी प्रॉपर्टीज आज हम लोग डिस्कस करेंगे ना वो सारी चीज़ हंड्रेड परसेंटेज समझ में आए, तो उसके लिए एक क्राइटेरिया है आपको फुलफिल करना होगा, और वो क्राइटेरिया ये है कि सबसे पहले लेक्चर फाइव और लेक्चर सिक्स आपको देखना पड़ेगा मिनिमम। तो वो लेक्चर देखा हुआ रहेगा अगर, तो समझ लो कि ये लेक्चर आपको हंड्रेड परसेंटेज समझ में आएगा। जैसा मैं चाहता हूं कि आपको समझ में आना चाहिए ना, एकदम क्रिस्टल क्लियर, एकदम क्रिस्टल क्लियर समझ में आएगा। लेकिन अगर वो दोनों लेक्चर नहीं देखा हुआ है, हो सकता है आपको नब्बे परसेंट समझ में आए, हो सकता है पचानवे परसेंट ही समझ में आए, ठीक है। तो अगर जहां दिक्कत लगेगा ना तो समझ लेना कि अच्छा लेक्चर फाइव और सिक्स मैंने नहीं देखा है, <laughs> क्योंकि पहले इसलिए बोलता हूं पहला ही प्रॉपर्टी पढ़ेंगे ना थोड़ा सा लगेगा है ये क्या हो रहा है, तो एक्चुअली वो हो चुका है पिछले दो लेक्चर में, ठीक। चलो देखते हैं यहाँ। अच्छा एक और बात बता दूं बच्चों, देखो जैसे क्या पढ़ने जा रहे हैं, प्रॉपर्टीज ऑफ मैग्नेटिक मटेरियल्स, ठीक है। यहां पर एक एक करके प्रॉपर्टीज पढ़ेंगे, किस तरह से मैंने लेक्चर्स को जो है थोड़ा सा सजाया है, रूप दिया इसको इस तरह से कि तीन सब्सटेंस का प्रॉपर्टीज पढ़ेंगे ना, तो एक है डाई, एक है पैरा, एक है फेरोमैग्नेटिक। तो इसी तरह से कॉलम वाइज में मैंने अलाइन करके रखा है, और हर प्रॉपर्टीज को एक साथ इसलिए लिखे ताकि पता चले कि हाँ इसमें यह है उसमें वो है, तो तीनों में डिफरेंस हमें खटाक खटाक समझ में आएगा, ठीक है। तो आप लोग इसी तरह से टेबुलर फॉर्मेट में लिखिएगा। जो भी थियोरेटिकल यहाँ लिखा हुआ है, जो भी पॉइंट्स है, जो भी वैल्यूज वगैरह भी है, जैसे मैग्नेटिक ससेप्टिबिलिटी का क्या वैल्यू होता है इन सब्सटेंसेस के लिए, रिलेटिव परमिएबिलिटी का वैल्यू क्या होता है, परमिटिव परमिएबिलिटी का वैल्यू क्या होता है, तो जो भी वैल्यूज देखोगे वो strictly according to the lines of N C E R T मैंने लिखा है, क्योंकि जितने भी बुक्स देखोगे ना सब में अलग अलग वैल्यूज लिखा रहता है। कहीं कोई ग्रेटर देन वन है, ग्रेटर देन हंड्रेड है, ग्रेटर देन थाउजेंड है, तो कोई भी बुक्स को नहीं फॉलो करना है, स्ट्रिक्टली एन सी ई आर टी को रीड करिए, लेकिन पहले लेक्चर देख लीजिए फिर रीड कर लीजिएगा, जिससे कि ना सब कुछ आपको एक ही बार में समझ में आ जाएगा, लगेगा ठीक ही है। <laughs> ठीक, तो पहले लेक्चर देख लेना। चलो अब शुरू करते हैं, अब मेरा काम यहां से शुरू होता है। तो बोलते हैं कि what is the cause of magnetism, क्या होता है कारण magnetism का इन सब्सटेंसेस में। तो कैसे पढ़ेंगे पता है, सबसे पहले हम हमेशा टारगेट करेंगे पता है किसको बच्चों, पैरामैग्नेटिक को सबसे पहले पढ़ेंगे फर्स्ट नंबर पे, सेकंड नंबर पे पढ़ेंगे हम इसको फेरोमैग्नेटिक को, और उसके बाद पढ़ेंगे डायमैग्नेटिक, क्योंकि ये जिस तरह का बिहेवियर शो करता है ना, बस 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 इसी का थोड़ा सा एक्सटेंशन सेम बिहेवियर शो करता है, ये थोड़ा सा ज्यादा अच्छा बिहेवियर शो करता है। <laughs> ये क्या है, ये उल्टा आदमी है, ठीक, जो जैसा ये बिहेवियर शो करेगा ना, ये थोड़ा सा उल्टा ही करता है। चलो देखते हैं। तो भाई magnetism के जो कारण होते हैं क्या होते हैं, सबसे पहले पैरामैग्नेटिक में चले तो पैरामैग्नेटिक सब्सटेंस ऐसा सब्सटेंस है जिसमें कि जो मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज जो पाया जाता है वो किसके वजह से था, तो हम लोग बोले मैग्नेटिक इसमें जो डाइपोल्स होता है, मैग्नेटिक जो डाइपोल्स होता है उसका मैग्नेटिक मोमेंट, उसका मैग्नेटिक मोमेंट किस रीजन के वजह से होता है, तो बोले दो रीजन था, एक था ऑर्बिटल मोशन के वजह से, एक था स्पिन मोशन ऑफ इलेक्ट्रॉन्स। ठीक है, क्या क्या है बच्चों, ऑर्बिटल मोशन ऑफ इलेक्ट्रॉन्स, एक होता है स्पिन मोशन ऑफ इलेक्ट्रॉन्स। तो उन दोनों में कौन से मोशन ऑफ इलेक्ट्रॉन्स रिस्पॉन्सिबल होता है पैरामैग्नेटिक के लिए, तो स्पिन मोशन ऑफ इलेक्ट्रॉन्स क्या होता है, रिस्पॉन्सिबल होता है। और स्पिन मोशन ऑफ इलेक्ट्रॉन से जो मैग्नेटिक मोमेंट इसमें डेवलप होता है उसको हम लोग क्या कहते हैं, उसको बोलते हैं स्पिन मैग्नेटिक मोमेंट। क्या बोलते हैं उसको, स्पिन मैग्नेटिक मोमेंट। यही सब पिछले दो लेक्चर्स में पूरा डिटेल पढ़े हैं, जिसको डिनोट करते हैं एम सफिक्स एस से, और इसको हम लोग बोलते हैं एम एस को क्या, कोई बात नहीं, मान लो ये तीनों लाइन है बच्चों, पहले लिख लो टेबल बना करके, ठीक है, करके शुरू करते हैं। जैसे कि स्पिन जो मैग्नेटिक मोमेंट बोल रहे हैं ना, एक बार जरा लिख ही लेते हैं, देखो ओवरव्यू जरा, ऑर्बिटल मोशन ऑफ इलेक्ट्रॉन्स। तो यहां से एक मैग्नेटिक मोमेंट जो डेवलप्ड होता है उसको बोलते हैं ऑर्बिटल, क्या बोलते हैं उसको, orbital magnetic moment, orbital magnetic moment, और वो एम एल से डिनोट करते हैं, ठीक है। और एक होता है spin motion of electrons, spin motion of electrons, यहां से जो मैग्नेटिक मोमेंट डेवलप होता है उसको बोलते हैं spin magnetic moment, spin magnetic moment. और ये क्या है, एम सफिक्स एस से डिनोट करते हैं। ये स्पिन मैग्नेटिक मोमेंट कैसा होता है, ये होता है हर सब्सटेंस का अंदरूनी प्रॉपर्टी हो गया, अंदरूनी अंदरूनी। और ये कैसा होता है, एग्जैक्ट बोलेंगे क्या, परमानेंट मैग्नेटिक मोमेंट बोलते हैं बच्चों, या फिर इसको बोलते हैं intrinsic, intrinsic magnetic moment, magnetic moment. तो ये इंट्रिंसिक बोलो अंदरूनी, या फिर इसी को बोलते हैं क्या, ये होता है परमानेंट मैग्नेटिक मोमेंट। तो ये सब वर्ड जो है ना यूज किया जाता है। तो एक ओवरव्यू जरा पहले मैं सोचा कि पहले इसी को जरा एक बार बता दो ताकि पता चल जाए कि अच्छा क्या क्या है। तो स्पिन मोशन ऑफ इलेक्ट्रॉन्स, जैसे कि स्पिन मैग्नेटिक मोमेंट हो गया ना, तो ये रेस्पॉन्सिबल होता है किसके लिए, पैरा के लिए, पैरामैग्नेटिक सब्सटेंस के लिए। और जो ऑर्बिटल मोशन ऑफ इलेक्ट्रॉन जिसमें ऑर्बिटल मैग्नेटिक मोमेंट होता है, ये होता है किसके लिए, डायामैग्नेटिक सब्सटेंस के लिए। तो एक ओवरव्यू पता चल गया है ना, लिख लीजिए इसको।
तो वही है यहाँ पर कि कॉज ऑफ मैग्नेटिज्म क्या होता है, तो बोले स्पिन मोशन ऑफ इलेक्ट्रॉन होता है वो पैरामैग्नेटिक। और इसमें क्या होता है, बोले सारे जो डाइपोल्स हैं उसका जो मैग्नेटिक मोमेंट होगा इस तरह से अलाइंड होता है। इनिशियली अभी कोई एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड इस सब्सटेंस में लगा नहीं है, बस ऐसे शुरू में ही कैसा रहता है, तो ऐसा नहीं है कि अगर मान लो एक इधर है ना एम एस तो दूसरा ठीक उसका काउंटर है जो कि कैंसिल करेगा, नहीं, ये कैंसिल आउट नहीं होता है इन पेयर्स, यानी एक इधर है ना तो एक इधर होगा, एक इधर, एक इधर, एक इधर, सब अलग अलग डायरेक्शन में होता है, जिससे कि इसका नेट जो मैग्नेटिक मोमेंट होगा will be not equal to zero. तो नेट मैग्नेटिक मोमेंट जो स्पिन वाला होगा that is not equal to क्या होता है, zero. They do not cancel out in pairs, यानी क्या हुआ, सच में नेट इसका कुछ ना कुछ मैग्नेटिक मोमेंट होगा, क्योंकि एक इधर एक इधर एक इधर इधर कैंसिल आउट नहीं हो रहा, तो रिजल्टेंट कुछ ना कुछ तो होगा, तो होता है। लेकिन अगर डायमैग्नेटिक सब्सटेंस में आओ तो बोलते हैं कि भाई ये ऑर्बिटल मोशन ऑफ इलेक्ट्रॉन के वजह से होता है, और ऑर्बिटल मोशन ऑफ इलेक्ट्रॉन है तो यहां पर कौन सा आएगा, तो स्पिन मैग्नेटिक मोमेंट आया, यहां पर आ जाएगा ऑर्बिटल मैग्नेटिक मोमेंट। क्या आ जाएगा, ऑर्बिटल मैग्नेटिक मोमेंट मोमेंट जो कि एम सफिक्स एल से डिनोट करते हैं। अच्छा, इसमें क्या होता है, तो बोले इसमें जो एम एल है ना किस तरह से रहता है, मान लो एक इधर है ना तो उसको काउंटर करने वाला ऑपोजिट डायरेक्शन में रहता है, such that they cancel out in pairs. तो इधर अगर एक एम एल हुआ ना तो एक एम एल इधर हो गया। अच्छा, ये जो एरो ऐसे बना रहे हैं क्या है, ये एरो जब हम ऐसे बनाते हैं बेसिकली ये नॉर्थ पोल होता है, ये साउथ पोल होता है, सच that south से नॉर्थ की तरफ देखो क्या है, एम एल का डायरेक्शन हो जाता है, ठीक है। तो ये एक्चुअली बार मैग्नेट जैसा है ये। अच्छा, तो कैंसिल आउट इन पेयर, अगर एक ऊपर तो एक नीचे बना दो, एक इधर तो एक इधर बना दिए, देख लो कैंसिल आउट हो रहा है, एक इधर ऐसे कहीं भी बनाना है ना, तो मान लो कि एक इधर बना दिए तो एक इधर बना दिए, एक इधर बना दिए तो एक इधर बना दिए, एक इधर तो ठीक है, एक इधर, इस तरह से करके एक इधर एक इधर। रिजल्टेंट जो बोलोगे नेट डाइपोल मोमेंट क्या हो जाएगा इसका, वो हो जाएगा जीरो। कितना हो जाएगा बच्चों, जीरो। तो net magnetic dipole moment of this substances हो जाता है क्या, जीरो। तो ये जीरो होता है, वो नॉन जीरो होता है, इसमें परमानेंट मैग्नेटिक मोमेंट कुछ ना कुछ हो जाएगा, तो वो पैरामैग्नेटिक सब्सटेंस का देखो बिहेवियर होता है। क्योंकि अगर नेट मैग्नेटिक मोमेंट हुआ, हमको पता है भैया मैग्नेटिक मोमेंट होता किसका है, कोई ना कोई अगर बार मैग्नेट होगा, मैग्नेट है तभी तो इसका मैग्नेटिक मोमेंट होगा, और मैग्नेटिक मोमेंट होगा इसका मतलब है कि मैग्नेटिक मैग्नेट है तो मैग्नेटिक प्रॉपर्टी है <laughs> वही हो जाता है कॉज ऑफ मैग्नेटिज्म, ठीक है। फेरोमैग्नेटिक में क्या हाल समाचार है, तो वो एक अलग ही है भाई, इन दोनों से अलग ही। ये क्या है, इसमें तो नेट मैग्नेटिक मोमेंट होता है, जबरदस्त तरीके से होता है। क्या है, ये जो पूरा एक शहर है ना, शहर के अंदर छोटे छोटे सोसाइटी होते हैं। क्या होते हैं? छोटे छोटे सोसाइटी होते हैं। सोसाइटी को ही हम लोग क्या बोलते हैं? डोमेन्स। क्या बोलते हैं? डोमेन्स। और उस सोसाइटी में क्या हाल है कि लोग मिलजुल करके क्या करते हैं, एक डायरेक्शन में करते हैं काम, ऐसा कुछ मान लो। तो ये सब क्या हो गया? डोमेन्स। और उस डोमेन में सब अलाइंड होकर के देखो आपस में डाइपोल्स इंटरेक्ट करता है और एक तरफ क्या है, अलाइंड हो जाता है बिना कोई एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड के, अपने से पहले ही। तो भैया अपने से पहले से ही देखो क्या है, इस रीजन में यानी इस डोमेन में यानी इस सोसाइटी में सब अलाइंड है। तो इसमें सब एक तरह से तो अलाइंड नहीं था, इसमें है। अब यहाँ पर ऐसे एक दो तीन चार ऐसे देख लो, यह एक दो तीन चार देख लो, ये मान लो एक दो तीन चार ऐसा कुछ, एक दो तीन चार, एक इधर एक दो, कुछ ऐसा बना दो इस तरह से। हर डोमेन में देखोगे नेट मैग्नेटिक मोमेंट है, net magnetic moment, net magnetic moment, net magnetic moment होता है। तो उसका जो इनिशियली मैग्नेटिक मोमेंट बोलोगे बच्चों, इसके कंपैरिजन में क्या होगा, और भी ज्यादा होगा। यानी मैग्नेटिक मोमेंट की अगर बात किया जाए तो इसमें क्या होगा, बहुत होगा ज्यादा, वेरी हाई। तो due to the formation of domains by क्या है, एटॉमिक डाइपोल्स, वो होता है reason of magnetism and ferromagnetic substance. अब यहीं से जो है ना रास्ते खुल जाते हैं सारे एक्सप्लेनेशन का। एक हिंदी लाइन में बता देता हूं बच्चों, ये अच्छा आदमी होता है, ये अच्छा आदमी होता है, इसको जब कुछ बोला जाता है, अच्छा आदमी जैसे किसको बोलोगे, मैं कैसे बोल रहा हूं वो समझ लो। जैसे मान लो मैं किसी को बोला देखो भाई है ना ऐसे पढ़ाई करो तब जाकर के आई I T crack करोगे, मान लो मैंने बोला और वो मानता है बात, तो ये अच्छी बात है, पता है कि हाँ भाई ऐसे बता रहे वैसे मान रहा है तो क्रैक करेगा I I T. तो एक है ये क्या करता है ना, थोड़ा मान लेता है मेरा बात, तो ये अच्छा आदमी है। ये क्या है, ये पूरा मान लेता है मेरा बात, जितना प्रोसेस बताएं कि कैसे क्रैक कर सकते हो I I T या नीट, वो पूरा का पूरा बात मान लेता है, भैया ये सबसे अच्छा आदमी है। तो यह है थोड़ा अच्छा आदमी, यह बहुत अच्छा आदमी। ये क्या है पता है <laughs> ये उल्टा आदमी है, इसको बोलते हैं देखो ऐसे ऐसे पढ़ के I I T crack करोगे, ये भैया कुछ और पढ़ने लगता है, <laughs> ये चला गया कॉमर्स पढ़ने के लिए, इसको I I T के बारे में बताए थे, ये उल्टा ही कुछ और ही करने लगा। तो बाद में इसको देखेंगे, पहले देखेंगे ये थोड़ा अच्छा, बहुत अच्छा, ये उल्टा आदमी। बस हिंदी लिख लिए ना, इसी से पूरे प्रॉपर्टीज हम लोग खत्म कर लेंगे। बोलोगे क्या सर थोड़ा अच्छा बहुत अच्छा कर रहे हो, अभी पता चलेगा थोड़ा देर में, देखना कि इसका बेनिफिट क्या है। Examples and physical state of material. तो एग्जाम्पल बच्चों ये क्या है, है ना, तो इसको, इसको तो देखो याद ही करना पड़ेगा, इसका तो कोई उपाय नहीं है। पैरामैग्नेटिक सब्सटेंस कौन होता है? Aluminium, sodium, calcium, oxygen gas at S T P, copper chloride है, C U C L two हो जाएगा। फेरोमैग्नेटिक कौन है? आयरन, कोबाल्ट, निकल, गैडोलिनियम और एक है अल्निको। ये है bismuth, copper, lead, silicon, nitrogen gas at S T P, water या N A C L. तो ये याद रहना चाहिए। डायमैग्नेटिक सब्सटेंस का स्टेट किस स्टेट में एग्जिस्ट करता है? तो सॉलिड, लिक्विड और गैस में, तीनों में है। पैरामैग्नेटिक सॉलिड, लिक्विड, गैस तीनों में, लेकिन फेरोमैग्नेटिक ऐसा है ना कि जनरली जो है ना ओनली सॉलिड्स में ये एग्जिस्ट करता है, लिक्विड और गैस क्या है फेरोमैग्नेटिक सब्सटेंस नहीं होते।
ठीक है। तो हर बार जैसे नहीं ये मतलब स्क्रीन में ऐसे करके मैं थोड़ा सा हटा हुआ रहूंगा ताकि जो है आप इसको अच्छे से चाहे स्क्रीनशॉट ले सको चाहे लिख सको, ठीक, आसानी से। नेक्स्ट आते हैं थर्ड प्रॉपर्टी, देखो क्या है, यह है मैग्नेटिक मोमेंट। अब जितना डिस्कशन मैंने लगाया ना दस बारह मिनट उधर, अब सब जगह हेल्प करेगा। तो देखो डायमैग्नेटिक में रिजल्टेंट मैग्नेटिक मोमेंट क्या होता है, जीरो। तो बोले ना कि नेट जो हो जाएगा मैग्नेटिक मोमेंट ये होता है जीरो। कौन सा होगा, ऑर्बिटल मैग्नेटिक मोमेंट। तो resultant magnetic moment is zero. It has a permanent magnetic moment, भैया होता है, यानी कि नेट परमानेंट मतलब कौन, स्पिन वाला। तो ये क्या है, होता है मतलब क्या, it is non zero, कुछ ना कुछ होता है। और वो it also have a permanent magnetic moment, लेकिन वो बहुत खतरनाक तरीके से। तो बोलो कि इसमें जो नेट मैग्नेटिक मोमेंट है स्पिन वाला वो क्या होता है, very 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 greater, बस, ठीक है। तो ये होता है, तो बोलो कितना, तो समझ लो कि स्पिन मैग्नेटिक मोमेंट कितना है, थोड़ा है भैया, इसमें बहुत ज्यादा है। ये कहानी इसका खत्म है, ठीक है, ऐसा। तो ये डोमेन्स के हिसाब से होता है, तो उधर से करते हैं। फोर्थ प्रॉपर्टी देखो कि यही सब्सटेंस जब एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड आ जाता है, effect in external magnetic field, तो ये सब्सटेंस कैसा बिहेव करता है। तो हम क्या बोले, सबसे पहले पैरामैग्नेटिक पढ़ेंगे। ये अच्छा आदमी है, है ना, जिधर बोलते हैं ना I T ऐसे क्रैक करो तो वही स्टेप्स को फॉलो करके थोड़ा थोड़ा बात मेरा मानता है। ये देखो क्या है, एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड का मतलब हुआ कि मैंने इसको बोला कि देखो ऐसे ऐसे स्टेप्स फॉलो करो I T crack करने के लिए। तो ये क्या करता है, एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड ऐसे, तो इसी डायरेक्शन में सारे डाइपोल्स क्या करता है बच्चों, जो रैंडम इधर उधर था ना, सब नहीं था परमानेंट मैग्नेटिक में, कोई इधर कोई इधर कोई इधर, सब अलाइंड हो जाता है इन the direction of क्या, मैग्नेटिक फील्ड एक्सटर्नल वाला। तो भाई कैसे, मान लो जो ऐसे रहता है ना स्पिन वाला इस तरह से है, एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड इधर लगा, तो कैसे अलाइंड होता है, तो इधर लगता है टॉर्क। टॉर्क का टॉर्क क्या होता है सोचो, M cross B, M cross B, तो धड़ाक से ये मैग्नेटिक फील्ड इस पर टॉर्क लगाता है, इसको गिरा देता है और ये अलाइंड हो जाता है इस तरफ। तो ये सब थोड़ा पिछले दो लेक्चर्स के अंदर डिस्कस्ड है। तो ये देखो ऐसे इस डायरेक्शन में क्या हो गया, अलाइंड हो गया। और अगर अलाइंड हुआ है ऐसे तो ये क्या साउथ, ये क्या होता है नॉर्थ, जिधर एरो है वो है नॉर्थ, तो साउथ नॉर्थ साउथ नॉर्थ समझ में आता है। और ये क्या है, मैग्नेटिक डाइपोल मोमेंट, कौन सा, स्पिन वाला। तो ये देखो अलाइंड हो गया, थोड़ा थोड़ा बात माना एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड में। वो क्या करता है, वो बहुत अच्छा आदमी होता है, वो पूरा ही बात मानता है जबरदस्त तरीके से। तो भाई इसमें जो है ना डोमेन्स का कॉन्सेप्ट है बच्चों, देखो मान लो कि ऐसा डोमेन्स, ऐसा डोमेन्स, ऐसा डोमेन्स, ऐसा डोमेन, ठीक है। तो जितने भी डोमेन्स है उसके अंदर सारे क्या हो जाता है, एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड आने के बाद ना सब अलाइंड हो जाता है। देखो एक ही तरफ, एक ही तरफ, सब। तो सोचो कि कितना भयानक जो है ना मैग्नेटिक मोमेंट सोचो कि डेवलप होगा अगर सब अलाइंड हो जाए एक ही तरफ। ये देख लो क्या हुआ, देख रहे हो? तो इसके कंपैरिजन में क्या हुआ, बहुत खतरनाक हो गया, क्योंकि डोमेन डोमेन पूरा डोमेन ही रोटेट करके सब अलाइंड हो जाता है किधर, एक तरफ। या जो उस डायरेक्शन में रहता है मैग्नेटिक मोमेंट, पिछला लेक्चर पढ़े थे, वो डोमेन बड़ा हो जाता है जिसके कारण ज़्यादा स्ट्रेंथ उधर हो जाता है। तो यहाँ देखते हैं, it acquires feeble magnetism, मतलब कम magnetism in the direction of the external magnetic field. In the direction of the external field में क्या हो जाता है, वो मैग्नेटाइज हो जाता है। ये मैग्नेटाइज क्यों कह रहे हैं, क्योंकि जब डाइपोल्स कोई इधर था, कोई इधर था, कोई इधर था, जब सब एक तरफ अलाइंड हो जाएगा तो ये पूरे डाइपोल्स को हटा करके क्या हम ऐसा बोल सकते हैं कि भाई कहने का मतलब इस साइड पूरा देखोगे ना, south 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 सब लेफ्ट साइड है और सारे नॉर्थ राइट साइड है। क्या नहीं, कहने का मतलब क्या बन गया, ये एक मैग्नेट बन गया। तो ये सब्सटेंस समझो कि मैग्नेटाइज हो गया है। किधर, तो बोले भैया इधर ही मैग्नेटाइज हो गया है, इधर ही मैग्नेटाइज हो गया है, तो बोलते हैं it acquires magnetism in the direction of the क्या, एक्सटर्नल फील्ड। हमने बोला I T ऐसे तैयारी करो, ये बेचारा थोड़ा थोड़ा मेरा बात मान करके उसी तरफ करता है तो अच्छा आदमी है। ये तो बहुत खतरनाक है, सारे स्टेप्स फॉलो कर लेता है भैया, क्रैक कर ही जाएगा फिर, गारंटीड है। <laughs> तो ये भी उसी डायरेक्शन में क्या करता है, ये करता है। और ये इसका मैग्नेटिक मोमेंट क्या होगा, बहुत ज़्यादा है, इसका थोड़ा ज़्यादा समझ लो। ये क्या है, अच्छा इसका लाइन देख लो, it acquires strong magnetism in the direction of इतना। हमेशा वही बात जो है ना घूर फिर करके देखना आएगा। It acquires feeble magnetism, तो भैया ये स्ट्रॉन्ग मैग्नेटिज्म किधर, तो in the direction of the external magnetic field, in the direction of the external magnetic field. ठीक है, ये बिल्कुल यही होगा, यानी कि जैसे इसमें बोलते हैं कि थोड़ा अच्छा आदमी है वो बहुत अच्छा, तो ये कैसा है, यह इसी के जैसा, यानी कि थोड़ा अच्छा आदमी है लेकिन भैया अच्छा नहीं खराब आदमी है, तो थोड़ा ही खराब, यानी जैसा इसका बिहेवियर बनाते हो वैसा ही इसका बनाओ, लेकिन जस्ट उल्टा डायरेक्शन में। ठीक, तो ऐसा नहीं कि बहुत खराब है, थोड़ा खराब होता है। अब थोड़ा खराब है तो क्या करोगे, एक्सटर्नल लगाते हैं इधर, जैसा इसका बनाते हो ना, जहां पर बनाते हो बस उसका जो है ऑपोजिट डायरेक्शन में बना दो। तो देखो क्या हुआ, ये हो जाएगा साउथ, ये हो जाएगा नॉर्थ, तो नॉर्थ नॉर्थ साउथ साउथ, समझ में आ रहा है कि ये क्या हो जाएगा। तो ये मैग्नेट बनेगा कैसा वो सोचो। तो बोले भैया ये सब्सटेंस ना एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड में सारे साउथ इधर चले आते हैं, नॉर्थ इधर चले आते हैं, तो ये उल्टे डायरेक्शन में मैग्नेटिक मोमेंट डेवलप कर लेता है। तो ये थोड़ा सा देखो, थोड़ा अच्छा आदमी है ना, तो ये भी थोड़ा ही होता है, लेकिन ऑपोजिट डायरेक्शन में। तो it acquires feeble, it acquires feeble magnetism, लेकिन किधर, opposite direction to the external magnetic field.
ठीक है, तो चार प्रॉपर्टी हुआ खत्म। आ जाओ पांचवें प्रॉपर्टी पे, सारे प्रॉपर्टी से क्या करके समझ लेते हैं, पूरा थ्योरी है, समझते जाइए। मैग्नेटिक फील्ड लाइंस कैसा बिहेव करेगा, पहले यहां से शुरू करते हैं, ठीक। Magnetic field lines are closer apart than in air, यानी एयर में जितना मैग्नेटिक फील्ड लाइंस प्रेजेंट होता है, ठीक, अगर ये सब्सटेंस के अंदर देखोगे ना तो वो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस थोड़ा सा क्लोजर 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 हो जाता है इसमें। अच्छा देखना कैसा हो गया, ये क्लोजर अपार्ट है, तो ये क्या हो जाएगा, ये भैया बहुत क्लोजर हो जाएगा, मच क्लोजर। ये ये क्लोजर तो छोड़ ही दो, ये क्या हो जाएगा, फार्दर अपार्ट हो जाएगा। गौर करके देखना, क्लोजर अपार्ट तो ये है फार्दर अपार्ट। यहां पर मच होता है ना, क्या ये मच है क्या? नहीं, यानी कि ये थोड़ा अच्छा है ना तो ये थोड़ा खराब आदमी है, थोड़ा थोड़ा है, मच नहीं है लगा हुआ। क्या इसका मतलब हुआ भाई? तो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस में आपको बना करके दिखाता हूं जरा, ठीक। देखो क्या, एक बड़ा सा है, यहाँ जाओ पैरामैग्नेटिक में एक बड़ा सा है नॉर्थ पोल, एक बड़ा सा है साउथ पोल। अगर ये नहीं रहता ना, अगर ये नहीं रहता तब क्या होता, तो बोलते हैं कि यहाँ से नॉर्थ पोल से फील्ड लाइंस निकलता साउथ पोल के तरफ जाता, नॉर्थ पोल से निकलता साउथ पोल के तरफ जाता स्ट्रेट लाइन में। लेकिन जब ये सब्सटेंस आ जाता है तब क्या होता है, देखते हैं तब क्या होता है। देखो एक चीज, <clears throat> मान लो यहां पर मैं बनाऊं नॉर्थ, यहां पर बनाऊं साउथ, तो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस कैसा होता, मान लो अगर एयर की बात करें तो ऐसा ऐसा ऐसा, सब इक्विडिस्टेंट है मान लो, ठीक है। कैसा है सब इक्विडिस्टेंट। ये कहानी किसका है भाई, ये है एयर की कहानी है, इक्विडिस्टेंट। क्या होता है जब यही मैग्नेटिक फील्ड लाइंस में ना सब्सटेंस प्लेस करते थे तो क्या हो जाता है, देखते हैं। देखो जरा क्या होता है। बोले कि भाई एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड हो गया, देखो जरा नॉर्थ पोल से साउथ पोल की तरफ एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड है, और अब हम देख चुके हैं जैसे ही एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड में सब्सटेंस रखते हैं ना तो उसी डायरेक्शन में डाइपोल्स अलाइन हो जाता है, उसी डायरेक्शन में डाइपोल्स अलाइन हो जाता है। इसमें थोड़ा कम अलाइन होता है, इसमें थोड़ा ज़्यादा अलाइन होता है। तो पहले मैं क्या करता हूँ बच्चों, यहाँ से देखो जो फील्ड लाइंस आ रहा है ना, ध्यान से देखना, फील्ड लाइंस तीन चार पाँच मान लो इसके लिए बना देते हैं, ठीक है। तो क्या है भाई, कम अलाइंड होगा, यानी कि यानी कि एक दो तीन चार पाँच, एक दो तीन चार पाँच, एक दो तीन चार पाँच, कहीं कहीं बनाएंगे, बस डिफरेंस हमें पता चलना चाहिए। जितना यहाँ बना रहे हो उससे ज़्यादा यहाँ बनाना है। तो भाई यहाँ पर मान लो एक दो तीन चार पाँच छः सात बना दो, एक दो तीन। अब मैं ओवरव्यू बता दे रहा हूँ, सटीक जो है थोड़ा लाइन जो है आप लोग अपने ऐसे रफ कॉपी में बना लेना कि भाई बनाना एग्जैक्ट कैसे, तीन तीन छः एक सात मैंने बना दिया, तो इसके कंपैरिजन थोड़ा ज़्यादा अलाइंड हो गया। अब ये क्या होगा, ये जब एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड में आएगा, पता है अगर पांच इधर बनाए ना तो यही थोड़ा जैसा ही बनाओ लेकिन ऑपोजिट डायरेक्शन में, तो भैया ऑपोजिट बना दो, एक दो तीन चार पांच।
बस थोड़ा अच्छा आदमी, थोड़ा ये गड़बड़ है ना, तो दोनों का सेम ही चीज होगा, बस हमेशा ऑपोजिट, ठीक है। बनाओ भाई डायग्राम। तो बोले नॉर्थ पोल से निकलता है, देखो क्या है <clears throat> ऐसे है का मतलब क्या होता है, ये south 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 south, और ये हो जाता है north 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 north, है ना, नौ से नजर के सामने, ठीक है। तो इधर क्या है भाई, नॉर्थ, यानी कि नजर के सामने जिगर के पास, हो गया, कोई रहता है वो हो तुम। जरा डायग्राम बना के दिखाइए, है ना, ठीक है। तो भाई नॉर्थ पोल से निकला, ये पूरा साउथ यहाँ आ गया। इसका मतलब क्या है, जो अगल बगल में भी मैग्नेटिक फील्ड लाइंस है ना, ये पूरा साउथ पकड़ करके क्या करेगा, नॉर्थ वाले फील्ड लाइंस को क्या करेगा, अट्रैक्ट करेगा, खींचेगा अपने तरफ। तो बोलेगा भैया दूर जा रहे हो, नहीं तुसी ना जा, तुसी दूर से ना जा, तुसी पास आ जा, भैया पास आ जाओ, आ जाओ। तो ये इधर चला गया, अट्रैक्ट हो गया, तो ये इधर अट्रैक्ट हो गया, बोला तुसी आ जा भैया, तो आ जा, आ गया पास, आ जा, आ जा, तो आ गया, आ गया, ठीक है। अब ये अंदर गया तो अंदर से प्रवेश किया, प्रवेश किया, प्रवेश किया, प्रवेश किया, प्रवेश किया, कर गया प्रवेश। अब यह है नॉर्थ, यह है साउथ, नॉर्थ से साउथ की तरफ फिर से फील्ड लाइंस निकल करके उधर चला जाएगा, साउथ पोल की तरफ अट्रैक्ट हो जाएगा। तो जरा वैसे ही डायग्राम बना, तो ये गया ऐसे, ये थोड़ा ऐसे, ये थोड़ा सा ऐसे, ये थोड़ा सा ऐसे, ये थोड़ा सा ऐसे। देखो यानी क्या हुआ, जो अगल बगल जो है इक्विडिस्टेंट में था, जो एयर में, यहां पर बात करो क्या, एयर इक्विडिस्टेंट जैसे था, ज्यादा मैग्नेटिक फील्ड लाइंस पास करा देता है क्या अपने अंदर से, क्लोजर अपार्ट होता है, ठीक। यही डायग्राम बहुत बार रेफर होने जा रहा है। चलो भाई इसमें कैसे बनाओगे सर, सात बनाना है मेरे को, कोई बात है तो बनाता हूं, एक एक दो तीन चार पाँच छः सात, ठीक है। तो एक देखो ये समझ में आ रहा है कि south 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 हो गया ना ये वाला, ठीक है। तो ये अट्रैक्ट हो जाएगा नॉर्थ से साउथ की तरफ, तो ये अट्रैक्ट हो गया ऐसे, ये हो जाएगा ऐसे, ये हो जाएगा ऐसे, ये हो जाएगा ऐसे, है ना। थोड़ा फीलिंग बस समझ लो कि क्या है भाई, ऐसे नॉर्थ पोल से अट्रैक्ट हो गया, ये गया अंदर, गया अंदर, अंदर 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 अंदर, ऐसे गया, ठीक। और यहां से फिर ये निकल जाएगा इस तरह से। डायग्राम बनाने समझ में आ रहा है, है ना। यानी देखोगे क्या कि वैक्यूम या एयर के कंपैरिजन में यहां पर अंदर कितना है, तो बोले पांच फील्ड लाइंस जा रहा है, यहां पर और भी ज्यादा फील्ड लाइंस जा रहा है, उतना ही जगह में बहुत ज्यादा फील्ड लाइंस जाने का मतलब क्या हुआ कि field lines are much closer apart, और यहां पर थोड़ा सा क्लोजर है, तो वहां क्या होगा, वहां भैया उल्टा ही कहानी हो जाएगा, ठीक है। तो यहीं पर बहुत कुछ समझा दूंगा आप लोग को। देखो ये कैसा हो गया, तो बोले ये इधर हो गया north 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 north, opposite direction में हो जाता है भैया। ये south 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 south, ये हो गया south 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 south, no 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 no, ठीक है, ऐसे हो गया। तो देखो क्या है, ये नॉर्थ, ये नॉर्थ, भाई इसको तो रिपेल कर देगा, लेकिन लेकिन क्या है, मान लो कि जैसे बोलते हैं यहाँ पर हजार फील्ड लाइंस यहाँ से जा रहा है, तो भैया एक आध दो आउट ऑफ थाउजेंड समझ लो एक तो अंदर पार कर ही जाएगा, क्योंकि ये एक्सटर्नल मैग्नेट फील्ड नॉर्थ यहाँ साउथ यहाँ पकड़ के खींचेगा, तो आउट ऑफ थाउजेंड एक जाता है, बाकी सब क्या हो जाएगा, रिपेल हो जाएगा। तो मान लो कि एक जो है ना बच्चों यहाँ से गया, एक जो है समझ लो कि यहाँ से निकल करके ऐसे चला गया एक, उसके बाद क्या हुआ, यहाँ से आया, ये नॉर्थ मारा धक्का, रिपेल होकर के चला गया ऊपर, ये आया नॉर्थ मारा धक्का, रिपेल होके चला गया ऊपर, फिर ये आया रिपेल होकर के इधर आया, रिपेल होकर के किधर, इधर, ऐसे। रीजन समझ में आना चाहिए कि क्यों रिपल्सन हो रहा है। फिर ये ऐसे, फिर ये ऐसे, क्योंकि यहीं पर रिपेल हुआ था ना, ठीक है, फिर ये ऐसे, ये ऐसे। एक चीज तो ये समझ में आया। तो बाहर से जो ये वाला है गौर करके देखो तो ये क्या है, what is this, north से साउथ तरफ जा रहा है, तो ये डायरेक्शन किसका है, this is actually B external का। क्या है ये, बी एक्सटर्नल, जो नॉर्थ से साउथ की तरफ जा रहा है, ठीक। अगर डायमैग्नेटिक में देखोगे बच्चों, एक्सटर्नल मान लो कोई मैग्नेट यहां रहता नॉर्थ और ये भी बना लेता है नॉर्थ, तो अब हम दिमाग में अच्छे से बैठा लेंगे कि जो है ना ये कैसा है, नॉर्थ नॉर्थ। देखो क्या होगा इन दोनों के बीच में, अगर यहां से लेकर के यहां का एनालिसिस करोगे ना तो ये होने क्या जा रहा है, रिपल्सन होगा। नॉर्थ नॉर्थ क्या होगा, रिपल्सन होगा। अच्छा ये क्या है, नॉर्थ और साउथ, तो यहां इन दोनों के बीच का अगर एनालिसिस करोगे तो यहां होने क्या जा रहा है, अट्रैक्शन होने जा रहा है। यानी कि एक्सटर्नल अगर कोई मैग्नेट होगा तो समझ लो नॉर्थ और साउथ अट्रैक्शन पकड़ करके ये खींच जाएगा, इस साइड सट जाएगा, ठीक। अब यहां पर देखने में आता कि पांच साउथ जैसा देख लो जरा, तो पांच साउथ कितना फोर्स से अट्रैक्ट होगा समझ में आता है। यहां पर कितना, यहां सात साउथ है भैया, तो यहां तो और खतरनाक अट्रैक्शन होगा। तो अगर यहां पर बोलो अट्रैक्शन तो यहां पर क्या बोलोगे, स्ट्रॉन्ग अट्रैक्शन होगा। क्या होगा यहां पर, तो बोलो स्ट्रॉन्ग अट्रैक्शन यहां पर होने जा रहा है। इसी पेज से ना सब कुछ हम लोग यहां डिटरमाइन कर लेंगे, ठीक। अच्छा अब बोलते हैं क्या, ये जो एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड लाइन है, ये है मैं कि मैं बोलता हूं कि देखो आई I T का ऐसे तैयारी करो, नीट का ऐसे तैयारी करोगे ना तो क्रैक कर लोगे, दस पंद्रह साल से पढ़ा रहा हूं तो पता है कि बच्चा कैसे क्रैक करता है, ठीक। ये मैंने बोला, ये क्या करता है, रिपेल करता है, मेरा बात मानता ही नहीं। देखो एक उदाहरण दे रहा हूं ताकि जो है ना आप भी समझ सको कि आप किसी को कुछ बोलो वो माने ही नहीं, रिपल्सन, ठीक भैया तो अच्छा आदमी नहीं है, <laughs> नहीं मानता है मेरा बात। ये क्या है, अट्रैक्ट, मैं बोलता हूं मेरे बातों से अट्रैक्ट हो जाता है, मेहनत करने लगता है, तो भाई मेरा बात से अट्रैक्ट हुआ, ठीक है। ये क्या है, ये बहुत अच्छा आदमी है, मेरा पूरा बात मान लेता है, स्ट्रॉन्ग अट्रैक्शन है। तो अब ऐसे ही पता चल जाएगा कि एक्सटर्नल मैग्नेट आएगा ना तो कौन मेरा बात से अट्रैक्ट हो जाएगा, कौन मेरा बात को रिपेल करके वो चल जाएगा कुछ और तैयारी करने के लिए, ठीक ऐसा।
तो फील्ड लाइंस यहां पर क्या हुआ, फार्दर अपार्ट हो गया। देख लो वैक्यूम या एयर में कितना था, सब इतना इतना डिस्टेंस पर, यहां क्या हुआ, यहां तो भैया फैल गया, तो फार्दर अपार्ट हो जाता है, यहां क्लोजर, यहां पर मच क्लोजर। यही पेज सब कुछ है, जब बताना होगा ना मेरे को मैं यहीं पर आकर के बताऊंगा बच्चों। पेज नंबर कौन है, आठ, ठीक। तो ये क्लियर हो गया पॉइंट। पॉइंट नंबर फाइव आ जाओ। नेक्स्ट क्या है, इफेक्ट्स ऑफ मैग्नेट। बस अब देख चुके हैं कि इफेक्ट्स ऑफ मैग्नेट में क्या होता है। देखो these are feebly attracted by a magnet. बाहर में अगर कोई मैग्नेट आया तो कैसा अट्रैक्शन होगा, फीबली अट्रैक्टेड, फीबली अट्रैक्टेड। तो ये कैसा होगा, strongly attracted by a magnet. ये ये तो भाई साहब अलग ही है, रिपेल बाय ए मैग्नेट। तो देखो पढ़ते वही है, लाइंस वही है, रटना वही है, सब ठीक है, लेकिन भैया कैसे उसको मेमोरी में बैठाते हो वो मैटर करता है। छोटे छोटे कहानी से, वो अच्छा आदमी है, खराब आदमी है, बहुत अच्छा आदमी है, हो गया, सारे टेबल प्रॉपर्टीज याद हो जाएगा। लिख लीजिए इसको प्रॉपर्टी नंबर सिक्स। इसका भी एक डायग्राम बना देता हूं ताकि दिमाग में जो है अच्छे से सेट हो जाए। जैसे यह डायमैग्नेटिक सब्सटेंस, यह नॉर्थ मैग्नेट हमने लाया, ठीक, लाए सब्सटेंस, ये पता है नॉर्थ लाएंगे ना, इस साइड भी क्या डेवलप कर लेता है, ये नॉर्थ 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 डेवलप कर लेता है, इन दोनों के बीच क्या हो जाएगा यहाँ रिपल्सन। समझ में आता है कैसे, इस तरह से ये अलाइंड होता है, ठीक है। यहाँ नॉर्थ लाओगे पैरामैग्नेट थोड़ा अच्छा आदमी है भैया, साउथ क्या होता है, अट्रैक्शन हो जाता है, क्या हो जाएगा, अट्रैक्टेड हो जाएगा, खिंच जाएगा इधर, ठीक। ये कैसा, ये तो बहुत अच्छा आदमी भाई, सारा मेरा बात मानता है, तो ये यहाँ पर क्या होने जा रहा है, तो बोलेंगे strong attraction by a magnet. तो ये ऐसे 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 देख लो, है ना। तो इफेक्ट ऑफ ये हो गया मैग्नेट। चलो नेक्स्ट प्रॉपर्टी नंबर सेवन, वो है परमिएबिलिटी। ये परमिएबिलिटी का मतलब पता है, हिंदी में इसको बोलते हैं, मैं बहुत बार बोला हूं इसको हिंदी में बोलते हैं ना पारगम्यता। और सच्चाई में बता रहा हूं बच्चों, गम्यता का मीनिंग हमें नहीं समझ में आता है, नहीं आता है तुम नहीं आता भैया ना, जितना आता है मैं वही बताऊंगा। पारगम्यता इसका शुद्ध हिंदी है, गम्यता नहीं पता, पार का मतलब बड़ा अच्छा समझ में आता है। पार मतलब क्या, जैसे रोड पार करना, कोई सब्सटेंस उसके अंदर से मैग्नेटिक फील्ड लाइंस पार करना। तो सोचो कि इन तीनों में कौन है जो सबसे अच्छा मैग्नेटिक फील्ड लाइंस जो इधर उधर भी भटका हुआ रहता है ना, सबको अपने अंदर से पार करने देता है, सबको अपने अंदर से पार करने देता है। सबसे अच्छा अगर बोलेंगे कौन है, ये याद है सात फील्ड लाइंस अपने अंदर से पार करने दिया था, ये पांच पार करने दिया था, ठीक है। ये ये तो भाई उल्टा ही था, देखो उसी से क्या है ना, ये वैल्यूज याद हो जाएगा। मैं आता हूं उसी पेज पर बच्चों, ठीक है। एक पेज है जहां पर मैं बार बार आऊंगा म्यू वाला समझने के लिए। देखो ये देखना, जब यहां पर एयर है या वैक्यूम है ना, एयर और क्या बोल दो वैक्यूम, ठीक है, तो वैक्यूम में एक रीजन मैंने बना दिया, वैक्यूम में क्या है, एक रीजन मैंने बना दिया, कितने फील्ड लाइंस पार कर रहे हैं हमें समझ में आता है, ठीक है, एक रीजन बना दिया कितने पार कर रहे हैं, पार कर रहे हैं, तो ये हो गया वैल्यू म्यू नॉट का कि कितना पार कर रहा है। अच्छा, मान लो कि इतना बड़ा जगह हम ले लिए तो कितना पार कर रहा है, समझ में आ रहा है कि तीन पार कर रहा है ऐसे वैक्यूम में। भैया इसके कंपैरिजन में जब हम यहां जाते हैं तो उतना ही रीजन अगर हम बनाते हैं तो कितना पार कर रहा है, पांच पार कर रहा है, तो ये थोड़ा वैक्यूम के कंपैरिजन में थोड़ा क्या है, ये ज्यादा पार करने दे रहा है। यानी हम यहां कह सकते हैं क्या, यानी हम यहां कह सकते हैं क्या क्या कि mu is greater than mu naught, कि हवा में जितना था और क्लोजर कर देता है तो ज्यादा पार कर गया, देखो म्यू नॉट से ग्रेटर। यहां भैया इसके कंपैरिजन में और क्लोज क्लोज कर करके ज्यादा पार कर गया, तो इसको क्या बोलेंगे, mu is very very greater than mu naught. देख लो म्यू नॉट के कंपैरिजन में क्या है, बहुत बहुत ग्रेटर। तो वो क्या है, बोले भैया वो अपने अंदर से एक आध दो को पार करने देता है, बाकी तो रिपेल कर देता है। तो यानी सोचो पहले तीन पार कर रहा था, लेकिन ये क्या अब एक ही पार कर रहा है, तो क्या उसको बोलोगे, सोचो पहले तीन रुपया, अब मेरे पास एक ही रुपया बचा तो कम। यानी कि ये एक ऐसा सब्सटेंस है जो भैया वैक्यूम से भी क्या करता है, कम पार करने देता है, मतलब कि पारगम्यता यानी कि परमिएबिलिटी हो गया। इसी डायग्राम से सब कुछ क्लियर हो गया, डायग्राम बनाने की जरूरत नहीं है मेरे को, ठीक है, सही है <laughs> है ना। ग्रेटर देन हवा, वेरी ग्रेटर देन हवा, कम ग्रेटर देन हवा, तो ये हो गया परमिएबिलिटी। प्रॉपर्टी नंबर एट, यह ससेप्टिबिलिटी वैल्यू। भैया ससेप्टिबिलिटी क्या होता है भाई, क्या होता है ससेप्टिबिलिटी? तो एक सेकंड बच्चों जरा एक सेकंड रुकना। देखो ससेप्टिबिलिटी अगर देखोगे तो हम लोग क्या पढ़े थे कि तार बांधेंगे ना, कहां पर तार बांधेंगे, यहां देखो जरा, जैसे कोई सब्सटेंस है, पैरामैग्नेटिक में आता है सबसे पहले पैरामैग्नेटिक, ये है सोलिनॉइड, क्या है ये, it is a solenoid, ठीक है। तो सोलिनॉइड पे हम क्या करते हैं, तार बांधते हैं, तार बांधते हैं यानी नंबर ऑफ टर्न्स हमने दिया, कितना नंबर ऑफ टर्न्स, और उसमें पास कराते हैं करंट, करंट पास कराते हैं तो नंबर ऑफ टर्न्स पता है कि number of turns per unit length क्या हो जाता है, एन बटे एल, ऐसा कुछ है ना, होता है, सब चीज पता है। तो ये तार बांधते हैं यानी कि इंटेंसिटी, उसको हम लोग क्या चीज से डिनोट करते हैं बच्चों, एच से। एच इक्वल टू होता है क्या, N I N I N I. वही तार बांधने से होता क्या है, बोले एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड यहां पर जनरेट होता है बी not. तो बी not क्या हो जाता है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू एच। जितना ज्यादा तार बांध बांधोगे, नंबर ऑफ टर्न्स आप दोगे पर यूनिट लेंथ के अंदर, जितना ज्यादा टर्न्स आप करोगे उतना एन होगा ज्यादा ज्यादा, और उसमें करंट पास करा दो तो भैया उतना ही ज्यादा ये B naught external magnetic field क्या होगा, प्रोड्यूस होगा, ठीक है। तो बी not जो है ये लग जाता है, आ जाता है क्या, म्यू नॉट इंटू एच। यही पिछले लेक्चर में पढ़ा है। तो अगर पिछला लेक्चर देखा हुआ रहेगा बच्चों तो थोड़ा ज्यादा अच्छा से समझो कि अनिल सर क्या बी not क्या एच है ना, नहीं तो फिर बड़ी दिक्कत है।
थोड़ा मुश्किल होगा समझ में आना, हो गया, ठीक है। अब ये बी not बोले डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू है, ज्यादा तार बांधोगे तो भाई ज्यादा मैग्नेटिक फील्ड होगा, हो गया मैग्नेटिक फील्ड बी not. अब ये मैग्नेटिक फील्ड बी not हो गया, इसके अंदर हम पैरामैग्नेटिक सब्सटेंस रखते हैं तो ये मैग्नेटिक फील्ड करता क्या है भाई, डायपोल्स को उसी डायरेक्शन में क्या कर देता है, अलाइंड कर देता है, कर दिया उसी डायरेक्शन में अलाइंड, है कि नहीं। और ये अलाइंड हुआ तो देखो ये है साउथ, ये है नॉर्थ, तो भैया नॉर्थ इधर समझो बन गया, साउथ इधर, तो एक समझो बार मैग्नेट की तरफ बन गया। यहाँ से एक मैग्नेटिक फील्ड अलग प्रोड्यूस होता है और उसको हम लोग बोलते हैं क्या, बी एम। क्या बोलते हैं, B M, magnetic field produce due to magnetization of the substance, B M. तो वो उसी डायरेक्शन में प्रोड्यूस हो गया, उसी डायरेक्शन में प्रोड्यूस हो गया। तो फॉर्मूला कैसे बनता है यहाँ पर, तो बोलते हैं कि बी एम जो होता है ना वो भी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल क्या हो गया, वो होता है इंटेंसिटी ऑफ मैग्नेटाइजेशन। यानी जो मैग्नेटाइजेशन हो रहा है ना, सब्सटेंस मैग्नेटाइजेशन हो रहा है, सारे डायपोल्स अलाइन हो रहे हैं, तो बहुत अच्छा मैग्नेट बनते जा रहा है। तो कितना मैग्नेटिक मोमेंट डेवलप हुआ है per unit volume of substance, वो होता है I am. यानी कि I am का अगर वैल्यू बोलोगे तो क्या होता है, कितना मैग्नेटिक मोमेंट डेवलप्ड हुआ है पर यूनिट वॉल्यूम। जितना ज़्यादा मैग्नेटिक मोमेंट डेवलप होगा पर यूनिट वॉल्यूम, उतना अच्छा सब्सटेंस बनेगा, तो उतना अच्छा ये I am होगा। ये हटाओ तो बी एम बराबर भी क्या होता है बच्चों, mu naught into I M हो गया ये दोनों मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस। तो हम कहते हैं क्या, एच भी देखोगे क्या है, इंटेंसिटी, यहां देखना जरा, एच भी है इंटेंसिटी किसका, इस मैग्नेटिक फील्ड का, है ना, जितना ज्यादा तार बांधो उतना ही होगा, ठीक। ये I am भी क्या है, इंटेंसिटी, नाम अलग अलग है कोई बात नहीं, लेकिन है तो इंटेंसिटी ही। इसको क्या बोलते हैं, ये बोलते हैं मैग्नेटाइजिंग फील्ड इंटेंसिटी, तो उससे मैग्नेटाइजिंग फील्ड जनरेट। ये कहते हैं इंटेंसिटी ऑफ मैग्नेटाइजेशन, तो उससे मैग्नेटिक फील्ड का नाम क्या हो गया, magnetic field due to magnetization. Simple सा बात है। तो इसका इंटेंसिटी है, ये दोनों इंटेंसिटी इंटेंसिटी, यानी कि ज्यादा तार बांधोगे ना, ज्यादा तार बांधोगे ना तो ज्यादा अच्छा क्या होगा, मैग्नेट ये बनते जाएगा। ज्यादा तार बांधने का मतलब क्या, ज्यादा करंट हम उसमें पास करा रहे हैं तो ज्यादा अच्छा मैग्नेट बनते जा रहा है। यहीं से एक टर्म आता है, उसको बोलते हैं काय। काय क्या है, बोलते हैं जितना ज्यादा तार बांधोगे, बांध दो तार, कितना अच्छा उसके बाद मैग्नेट बन गया, वो डिपेंड करेगा इंटेंसिटी ऑफ मैग्नेटाइजेशन से। तो इसको हम लोग बोलते हैं काय। क्या बोलते हैं, काय। ससेप्टिबिलिटी, जैसे सौ नंबर का पेपर हो गया, मेरे को फिजिक्स का क्वेश्चन पेपर दे दो सौ नंबर का, ठीक है दे दिए, यानी कि पहले तार बांध दिए। अब देखते हैं कि कितना अच्छा मैग्नेट बना, तो अब हम देखते हैं कि मैं कितना अच्छा नंबर लाया। इससे पता चलता है कि मैं पढ़ने में तेज हूं, बहुत अच्छा हूं या फिर कमजोर हूं, है ना। इसको देखते बाद ये तो ठीक है, तो वही तार बांध दिए। अब देखो कि कितना अच्छा मैग्नेटिक मोमेंट डेवलप हुआ, ज्यादा तो ये ज्यादा, कम तो कम, सही है। उल्टा <laughs> उल्टा मतलब फिजिक्स का पेपर इसको दिए थे, भाई ये केमिस्ट्री का लिख रहा है <laughs> दिए थे फिजिक्स का पेपर कि फिजिक्स का क्वेश्चन डेरिवेशन सब लिखो, वो केमिस्ट्री लिख रहा है, भाई उल्टा ही आदमी है, नेगेटिव है, <laughs> है ना। तो पता है नेगेटिव कौन होगा, डायमैग्नेटिक होगा।
तो ये देखो, ठीक है, तो दो दो इसमें बनाए तो इसमें थोड़ा एक दो तीन चार बना दो ऐसा कुछ, ताकि पता चले थोड़ा ये ज़्यादा अच्छा है आदमी है। ये दो दो बनाए तो ये दो थोड़ा उल्टा बना दो, पता है कि ये उल्टा होता है। यहीं से एक और चीज़ अगर हम लोग करें तो ध्यान से देखना, एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड है ये बी not, इस किसे तार बांधते हैं और उसमें करंट देते हैं तो उससे बी not produce हुआ, और मैग्नेटिक फील्ड एक इधर ये वाला हो जाएगा, ये बी एम, ये बी एम होगा बहुत ज़्यादा, ये बी एम क्या होगा थोड़ा ज़्यादा। ये क्या है, तार बांधे यहां पर, इसमें करंट दिए, बी not produce हुआ, क्योंकि पता है करंट तो ऐसा ही दे रहा तो मैग्नेटिक फील्ड तो एक्सटर्नल वाला इधर हो गया, लेकिन सब्सटेंस अपोजिट हुआ है तो भैया ये बी एम इस साइड मतलब प्रोड्यूस होगा। देखो ये साउथ, ये क्या हो जाएगा बच्चों नॉर्थ, साउथ से नॉर्थ ऐसे, तो मतलब नॉर्थ पोल से क्या है मैग्नेटिक फील्ड निकल रहा है, लेकिन ये कैसा होगा थोड़ा ज्यादा, थोड़ा थोड़ा, ये बहुत समझ में आ गया बढ़िया से। तो काय क्या है अब आप ही बता दो बच्चों, काय क्या है अपने आप समझ में आ जाएगा। वो I am है, I am के आगे म्यू नॉट लगा तो बी एम हो जाता है और एच के आगे म्यू नॉट लगता है तो बी not हो जाता है। तो मैं आप लोग के लिए एक एक्स्ट्रा फॉर्मूला सिखाता हूँ, सीख ही लो, बड़ा काम वाला है कि भैया जो काय होता है ना, है तो ये I am बटे एच, लेकिन इसी में मान लो अगर मैं लगा दूं म्यू नॉट नीचे और म्यू नॉट लगा देता हूं ऊपर, मान लो क्या हो जाएगा, तो बोले कि म्यू नॉट इंटू एच तो हो जाता है एक्सटर्नल मैग्नेटाइजिंग फील्ड जो हो गया मैग्नेटिक फील्ड, और ये कर देते हैं तो ये हो जाता है बी एम। यानी कि कहने का मतलब देख लो क्या, कहने का मतलब देखो कि क्या मैग्नेटाइजिंग फील्ड जो है लगा दिए एक्सटर्नल, उसके बाद देखते हैं कि कितना मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करता है। तो भैया ये मैग्नेटिक फील्ड वेक्टर क्वांटिटी है, तो डायरेक्शन वाइज देखो, अगर बी not इधर है तो बी एम भी इधर, तो पॉजिटिव, दोनों पॉजिटिव पॉजिटिव, ये बी not positive तो वो भी positive direction, B naught positive ये है भैया ऑपोजिट डायरेक्शन में यानी नेगेटिव, यानी यहां से काय का भी कुछ कुछ जो है ना हमें समझ में आ जाता है। तो देखो बताता हूँ, plus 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 minus minus ना, यहां देखो थोड़ा सा अगर काय बोले तो ये क्या हो गया समझो बी not और ऊपर में हो गया बच्चों देखो प्लस बी एम, देखो सही है क्या, देखो दोनों प्लस प्लस यानी प्लस, ठीक है। काय काय अगर बात करोगे तो नीचे plus B naught right direction में, ये प्लस बी एम, और ये बी एम क्या है बहुत ज्यादा फेरोमैग्नेटिक है ना, ठीक, ये क्या है थोड़ा ज्यादा। अच्छा ये क्या हो गया काय, बोले कि बी not तो हम दिए राइट साइड प्लस, लेकिन ये मैग्नेटिक फील्ड अपोजिट डायरेक्शन में जनरेट किया, ठीक, तो ये माइनस बी एम हो गया, यानी समझ में आ रहा है, और ये थोड़ा ज्यादा है बच्चों। फाइनल आंसर काय का क्या आएगा नेगेटिव, क्या आंसर आएगा बोलो नेगेटिव, और ये क्या आएगा थोड़ा, तो ये हो जाएगा पॉजिटिव, और ये क्या होगा होगा तो पॉजिटिव, यानी नेगेटिव पॉजिटिव पॉजिटिव का मीनिंग क्या होता है वो अंदर घुस करके यहां समझ लो। अब इतने डायग्राम्स बच्चों देखो बुक्स में नहीं मिलेगा, इतना डायग्राम्स थोड़ी मिलेगा कि भाई सब कुछ अंदर घुस करके हर एक चीज पर, बस वो लिख दिया पॉजिटिव नेगेटिव है। अब आप समझो कि पॉजिटिव नेगेटिव क्या है, ठीक है, इतना। अच्छा पॉजिटिव है, थोड़ा ज़्यादा वैल्यू है तो बोलते हैं पॉजिटिव एंड स्मॉल वैल्यू, ये होगा। ये कैसा है, है तो पॉजिटिव लेकिन ये बहुत ज़्यादा, तो भाई काय भी क्या होगा, बहुत ज़्यादा होगा, नाइन्टी नाइन नंबर लेते आया लड़का, तो बहुत अच्छा है, बहुत तेज है भाई। Positive and and large value, ठीक है। ये क्या होगा, नेगेटिव एंड कैसा होगा, स्मॉल वैल्यू, क्योंकि थोड़ा ही होता है। तो काय का वैल्यू कैसे होता है वो समझ जाओ। एक्चुअली होता है इंटेंसिटी का रेशियो, लेकिन कैसे उसको मैग्नेटिक फील्ड में ले जाकर के प्लस माइनस हम साइन समझ सकते हैं, तो वो भी मैंने आप लोग को बता दिया। एक सेकंड बच्चों, कौन सा प्रॉपर्टी पर हूं पहले वो तो पता चले, ठीक है। यहां पर थे हम लोग, है ना, ये देखो ससेप्टिबिलिटी वैल्यू। अब आते हैं तो यहां पर ससेप्टिबिलिटी का क्या है, स्मॉल एंड पॉजिटिव, ठीक है। ये वाला क्या है, वेरी लार्ज एंड पॉजिटिव, सही है। ये क्या होगा, स्मॉल ही होगा जैसा ये होता है, लेकिन नेगेटिव। क्लियर हो गया सब कुछ, ठीक। तो इसको जरा सिंबॉलिक में रिप्रेजेंट कैसे किया है, स्मॉल एंड पॉजिटिव। पॉजिटिव का मतलब क्या होगा कि काय का वैल्यू देखो जीरो से ग्रेटर है और कोई एप्सिलॉन तक है, तो what is epsilon? Epsilon होता है a very small positive value, a very small positive value, positive value. It is not permittivity, मैं लिख देता हूं बच्चों, it is not permittivity, it is not permittivity, it is not permittivity of electrostatics. Electrostatic जैसे एप्सिलॉन लग रहा है देखने से, एप्सिलॉन वो नहीं है, ये क्या है, what is this, it is a constant value और वो पॉजिटिव बहुत छोटा, यानी कि एग्जांपल कह सकते हो कि एप्सिलॉन बहुत छोटा मतलब क्या, plus zero point two, plus zero point three, ऐसा कुछ ये है समझ लो, यानी कि जीरो से लेकर के जीरो पॉइंट टू तक। तो ये क्या हुआ, काय का वैल्यू, ये तो जीरो से ऊपर तो पॉजिटिव और बहुत कम, तो मीनिंग समझ में आ गया, ठीक। वो काय greater than greater very greater than one है, तो भैया लार्ज वैल्यू चार पाँच छः सात आठ जो भी हो जाए, बहुत ज़्यादा बड़ा इतना, ठीक है। ये क्या है, जीरो से कम तो नेगेटिव हो गया, समझ में आ रहा है, माइनस वन के बराबर है। ये क्या है भाई, तो इसका एक अलग टॉपिक है बच्चों, एन सी ई आर टी में बड़ी अच्छा लिखा हुआ है, सुपर कंडक्टर्स का एक ना पैराग्राफ है, उसको समझाऊंगा तब बताऊंगा कि ये माइनस वन का इक्वल टू का मतलब क्या होता है, अभी बताता हूं। देख रहे हो गौर करके बच्चों, यहां पर ना जीरो से ग्रेटर जीरो से कम, यहां इक्वल टू नहीं लगा हुआ है, गौर करके देखो, यानी बोलता है कि chi can not be equal to zero, zero तो है ही नहीं, क्या इसका मतलब हो गया? तो बोले क्या, देखो एक क्वेश्चन लिखता हूं, what does what does chi equal to zero indicate, क्या बतलाता है, अगर जीरो हो गया तो क्या हो जाता है, क्या हो जाता देखो, तो बोले कि भाई काय का मीनिंग ये हो गया ना कि हम तार बांधेंगे ना तो कितना अच्छा मैग्नेट बनेगा। देख रहे हो मैं डेफिनेशन लिखता कैसे हूं बच्चों, बोलता क्या हूं लिखता क्या हूं।
तार बांधते हैं ना तो कितना अच्छा मैग्नेट बना, ऐसा ही बोलता हूँ कि पूरे फिजिक्स पढ़ो। वो वैसे नहीं कि it is defined as the ratio of intensity of magnetization to the magnetizing field intensity, वो क्या ना भूल जाओगे कुछ दिन के बाद, और ऐसे याद रखोगे तो बड़ी अच्छा दिन तक याद रहेगा, बहुत दिन। तार बांधोगे ना तो कितना अच्छा मैग्नेट बना, ठीक है। और इसी को अभी एक्सटेंड किए थे तो बोले नीचे ये बी not हो गया था, ऊपर बी एम हो गया था। बोलते हैं कि काई जीरो आ जाए, जीरो आने का मतलब क्या होगा कि मतलब नीचे बी not हो जाए और ऊपर जीरो हो जाए, तभी जीरो बटे बी not काय क्या हो जाएगा, जीरो, है कि नहीं। इसका क्या मतलब हुआ, मतलब है कि हम तार बांधेंगे, उसमें करंट देंगे, इससे ये तो प्रोड्यूस हो गया, ठीक है। बोलता है कितना मैग्नेटिक फील्ड जो है ना मैग्नेटाइजेशन के बाद प्रोड्यूस होगा, वो होगा जीरो। ऐसा होता है क्या, ऐसा होता है क्या? सोचो कि कितना मैग्नेटाइज होकर के वो प्रोड्यूस करेगा, that should be zero. सोच करके देखो ऐसा होता है क्या? आ जाओ यहां देख लो, तीन ही सब्सटेंस तो हम लोग पढ़ रहे हैं, तो बोले भैया इसमें ऐसा तो नहीं है कि बी एम जीरो होता है, कुछ ना कुछ तो मैग्नेटाइज होता है, तो ये तो है नहीं, ये ये तो बहुत अच्छा मैग्नेटाइज होता है, बी एम बहुत ज्यादा प्रोड्यूस होता है, तो ये तो है नहीं। यहां ठीक है उल्टा आदमी है, लेकिन ऐसा नहीं है कि कुछ भी जिंदगी में नहीं करता, करता है, थोड़ा उल्टा वाला काम करता है, तो बी एम है तो नेगेटिव होने का मतलब क्या, कोई दूसरा चीज पढ़ रहा है, बोले I T तैयारी करने, भैया वो चल गया सी ए का तैयारी करने, ठीक है, कर तो रहा है जिंदगी में कुछ, यानी कि बी एम है, जीरो नहीं है। It means B M equal to zero में ये तीनों कोई भी सब्सटेंस उसमें नहीं आएगा, तो this is not possible. बच्चों क्या होगा, देयरफॉर क्या लिख देंगे, this is not possible, therefore this is not possible. इसीलिए काय का वैल्यू देखो इक्वल टू जीरो कहीं नहीं है। हो गया क्लियर। अब माइनस वन का थोड़ा देर में बाद में बताऊं कि माइनस वन का मतलब क्या हुआ। ये हुआ ससेप्टिबिलिटी का वैल्यू। अब जो भी है माइनस वन से जीरो, जीरो से थोड़ा इतना देखते हैं। अगला प्रॉपर्टी आ जाओ जरा, यह है रिलेटिव परमिएबिलिटी। रिलेटिव परमिएबिलिटी क्या होता है, वो होता है म्यू आर। क्या होता है, म्यू आर। और म्यू आर क्या होता है, ये होता है म्यू बटे म्यू नॉट। एक तो ये हम लोग जानते हैं, जैसे कि रिलेटिव परमिटिविटी नहीं पढ़े इलेक्ट्रोस्टैटिक में, एप्सिलॉन आर एप्सिलॉन बटे एप्सिलॉन not, वैसा ही एक और चीज पढ़े in terms of susceptibility, mu R जो होता है वो होता है वन प्लस काय। क्या होता है, वन प्लस काय। कौन सा लेक्चर में प्रूफ किए, ये लेक्चर सेवन है ना, लेक्चर सेवन है ना, ये सब हम लोग पढ़े हैं कहाँ, लेक्चर सिक्स में। बोले पीछे लेक्चर देखोगे तो ये थोड़ा ज़्यादा अच्छा समझ में आएगा, है ना, तो वो प्रूफ डेरिवेशन सब कर दिए। तो बोलते हैं कि ठीक है, हम लोग पढ़ने जा रहे हैं म्यू आर का वैल्यू और काय का वैल्यू हम लोग पढ़ चुके हैं। क्या काय का वैल्यू पढ़े, तो बोले कि भाई देखे थे कि काय का वैल्यू यहाँ very very greater than one होता है, यहाँ पर काय का वैल्यू ना जीरो तो हो नहीं सकता है, तो जीरो से एप्सिलॉन कुछ ऐसा होता है, छोटा वैल्यू बोलते हैं, एप्सिलॉन है तो छोटा। और यहाँ पर क्या था, माइनस वन के बराबर हो जाता है काय, लेस देन क्या होता है जीरो।
माइनस वन मतलब बाद में बता रहा हूँ बच्चों इक्वल टू का मीनिंग क्या है, अभी आप जान लो कि ठीक है नेगेटिव है, हाँ ठीक। बोले कि भाई म्यू आर हमको चाहिए, म्यू आर क्या होता है one plus chi, one plus chi, तो बोले काय है ये, इसमें अगर प्लस वन कर दें तो वो म्यू आर बन जाएगा। ओ ठीक है, तो ऐसा करते हैं इधर भी plus one plus one plus one कर देते हैं, तो ये देखो क्या हो जाएगा माइनस वन प्लस वन इस साइड कर देते हैं भैया, यहाँ पर क्या कर दो काई प्लस वन कर दो, तो इसमें जीरो प्लस वन कर दो, कर तो सकते हैं सब तरफ plus one, hence this becomes क्या, this becomes mu R, बन गया रिलेटिव परमिएबिलिटी, सही है। ये हो गया जीरो और ये हो गया म्यू आर और ये हो जाएगा वन, यानी कि देख लो जरा म्यू आर का वैल्यू डायमैग्नेटिक सब्सटेंस के लिए जीरो से लेकर के वन के बीच में होगा। देख रहे हो कितना अच्छा है। और इक्वल टू जीरो क्या बतलाएगा बताऊंगा थोड़ा देर में, सुपर कंडक्टर होता है वो। तो काय का वैल्यू माइनस वन बोलो या म्यू आर का वैल्यू बोलो जीरो, देखो वहीं से सेटिंग होकर क्या है, म्यू आर का वैल्यू इक्वल टू जीरो या काय का वैल्यू इक्वल टू क्या है माइनस वन, उसको सुपर कंडक्टर बोलते हैं, आगे बताता हूँ लेकिन कैसे आया प्रूफ हो गया, ठीक। यहाँ पर बोलो भाई how to find mu R, बोले काय का मेरे को पता है प्लस वन प्लस वन कर दो, तो zero plus one chi plus one कर दिए, और इसमें भी क्या करते हैं एप्सिलॉन प्लस वन कर देते हैं, मतलब ना ये पॉइंट टू था तो वन पॉइंट टू हो जाएगा भाई, ये तो वन हो गया, ये तो म्यू आर हो गया, और ये हो गया कितना वन प्लस एप्सिलॉन या एप्सिलॉन प्लस वन लिख दो, देख लो जरा, ठीक है। देखो वन से लेकर के वन प्लस एप्सिलॉन तक होगा। तो ये दोनों आपको मैथमेटिकल मैंने सिखा दिया। उसमें क्या है बच्चों, होना क्या चाहिए था सटीक वो बता देता हूं आप लोग को, ठीक। जैसे बोलोगे सर काय है, ये दोनों तो आप बड़ा अच्छा से बताएं, जरा उसमें दिमाग लगाना है, ठीक है अभी बता रहा हूँ। तो वन प्लस काय करेंगे greater greater one plus one, तो ये वन प्लस काय हो जाएगा म्यू आर, ये हो जाना चाहिए ग्रेटर देन टू, सही है, सटीक ऐसा होना चाहिए। लेकिन बुक में ऐसा दे करके रखा है कि mu R greater greater than one ही होता है, तो ठीक है इसमें हम नहीं लगाएंगे वो वाला मैथमेटिकल जो लगा रहे थे इन दोनों में। जब लिमिट्स लिमिट्स दे के रखा तो लिमिट लिमिट में हमने लगा करके कर लिया। ये बहुत बड़ा होता है। तो म्यू आर का मतलब क्या कि रिलेटिव परमिएबल, देखो वैक्यूम के कंपैरिजन में, वैक्यूम के कंपैरिजन में कितना मैग्नेटिक फील्ड लाइंस को पार होने देता है। फिर से बोलता हूं, वैक्यूम के कंपैरिजन में कितना मैग्नेटिक फील्ड लाइंस को पार करने देता है। तो वैक्यूम याद है बोले थे तीन, वैक्यूम में तीन, भैया फेरोमैग्नेटिक में देखोगे तो, तो सात पार कर रहा था, तो वैक्यूम के कंपैरिजन बहुत ज्यादा। वही होता है क्या, वैक्यूम के कंपैरिजन कितना पार करने दे रहा है, तो रिलेटिव वर्ड आ रहा है, है ना, उसके कंपैरिजन में कितना रिलेटिव, तो ये relative very very greater than one, तो ठीक है भाई चलेगा। तो ग्रेटर ग्रेटर देन टू बोलो चाहे ग्रेटर ग्रेटर देन वन बोलो, अंडरस्टूड है, तो उसमें हम नहीं लगा रहे।
अब बुक में नहीं दिया बच्चों तो नहीं लगा रहे हैं ना, अब साइंटिस्ट तो देखो है नहीं कि भाई कहाँ से ये लाया, ग्रेटर देन वन ठीक है भाई <laughs> जितना रिसर्च अंदर कर सकते थे उतना आप लोग को बता दिए कि कैसे लाया गया, कम से कम कुछ तो सिंप्लीफाई हो। और ग्रेटर देन वन का मीनिंग हमें समझ में भी आता है कि बहुत ज़्यादा पार करने देता है इन कंपेरिजन टू वैक्यूम, खत्म कहानी। Graph of I M versus H, H क्या है, तार बांधेंगे सोलिनॉइड पर तो कितना अच्छा मैग्नेटिक मतलब मैग्नेट बन जाएगा, कितना मैग्नेटिक मोमेंट डेवलप होगा पर यूनिट वॉल्यूम, ठीक है। तो बाय यूज ऑफ काई से जो है ना हम लोग को तीन ग्राफ चाहिए, क्या क्या, डाई पैरा फेरो। तो क्या था भाई देखो जरा, तो हम लोग इसमें पढ़े थे क्या, देखो जरा काई बराबर क्या होता है, तो बोले कि तार बांधे ना कितना अच्छा मैग्नेट बन गया I am, ठीक है। यहाँ पर तार बांधे ना, देखो तार बांधे ना कितना अच्छा मैग्नेट बन गया है, ठीक है। यहाँ पर भी क्या है भाई, तार बांधे ना कितना अच्छा मैग्नेट बन गया है ये। और काय का वैल्यू देखो आया क्या था, ये जो आंसर आता है नेगेटिव आता है बच्चों, क्या आता है, negative and small, negative and small, ठीक है। यहां पर काय क्या आंसर आया था, पॉजिटिव एंड स्मॉल। और यहां पर काय का वैल्यू क्या आया था, बोलते हैं कि positive and very large, positive and very large. तो देखो कैसे कैसे है ग्राफ, हमें I am versus H का ग्राफ चाहिए, I am versus H का ग्राफ चाहिए, तो कैसे ग्राफ हम लोग बनाएं, तो बोले कि ठीक है भाई, तो देखोगे I am बराबर अगर देखोगे तो ये हो जाएगा क्या, chi I into H. I M है बच्चों वाई एक्सिस में तो यहाँ वाई रख देंगे, एच है एक्स एक्सिस में तो यहाँ एक्स रख देंगे, यानी कि ये हो जाएगा मेरा क्या, देखो जरा वाई, ये हो जाएगा मेरा x, y equal to x. ये क्या है, तो ये है नेगेटिव एंड स्मॉल, तो नेगेटिव मतलब क्या बच्चों, माइनस एम कुछ ऐसा बोल दे क्या, देखो जरा, क्यों, क्योंकि this is क्या है, नेगेटिव है, तो भैया नेगेटिव माइनस एम कर दो, खत्म। तो पता चल गया y equal to minus m x हो गया है ना, I am versus H का ग्राफ। और y equal to minus x का ग्राफ कैसा होता है वो हम जानते हैं कि ये y, ये x, अगर को देखो y equal to minus m m x plus c, तो c है नहीं, c नहीं है का मतलब ये पास करेगा जीरो से, कहां से पास करेगा, जीरो से। लेकिन कभी भी कोई लाइन ऐसे ढलता है का मतलब होता है स्लोप पॉजिटिव, भैया ये स्लोप नेगेटिव है यहां पर, तो ऐसे लाइन ढलेगा, है कि नहीं। अब पास करेगा कहां से, ओरिजिन से, यानी कि हम बनाएंगे कैसे, ऐसे बनेगा, such that theta greater than जब नाइंटी होता है तो tan theta negative होता है, और नेगेटिव मतलब स्लोप नेगेटिव होता है। स्ट्रेट लाइन का ग्राफ पूरा एनालिसिस यूट्यूब में सर्च करिएगा बच्चों, straight line graphs Physics Links, पहला ही लेक्चर क्लास इलेवेंथ का मैथमेटिक्स, बेसिक मैथमेटिक्स में पढ़ा है, फर्स्ट लेक्चर एकदम ये। तो y equal to minus m x हो गया, यानी ऐसा। तो हमें सिर्फ फर्स्ट क्वाड्रेंट में बनाना होगा, तो देखो कैसा बनाएंगे, सिर्फ ये वाला पोर्शन, तो ये वाला पोर्शन उठा करके बना दो, ऐसा हो जाएगा। रीजन समझ में आना चाहिए कि कोई ग्राफ क्यों ऐसा, ठीक है। ये क्या है हाल समाचार है, देख लो।
तो बोले यहां से I am बराबर हो जाएगा काई इंटू एच। तो भैया ये कैसा है, पॉजिटिव वैल्यू है, तो हम लोग क्या लिखेंगे बच्चों, y equal to कोई प्लस एम ले लो, I into ये एक्स एक्सिस में, तो एक्स एक्सिस में प्लॉटेड है। y equal to m x का ग्राफ कैसा बनता है, पासिंग थ्रू ओरिजिन और इस तरफ झुका हुआ होगा। तो फर्स्ट क्वाड्रेंट जो दिख रहा है उसको उठा करके बना दो y equal to plus m x, तो फर्स्ट क्वाड्रेंट में ये बना ऐसा। तो यहां पर क्या हुआ, ये दोनों तो मैथमेटिक्स होल्ड कर लिया, यहां पर भी बिल्कुल बोलोगे ना कि सर पॉजिटिव ही है बस लार्ज वैल्यू है, क्या मतलब, इसका मतलब है कि ठीक है लार्ज वैल्यू का मतलब क्या बोलोगे बच्चों, प्लस एम क्या है यहाँ थोड़ा सा छोटा है तो यानी कि कम ढलान, वहां पर ज्यादा यानी कि ज्यादा ढलान हो। तो मान लो कि ये आपने ऐसा बनाया कम ढलान, ज्यादा ढलान वाला लाइन कैसा होगा, ऐसा बना दो रोड एकदम ढलान बहुत खतरनाक, यानी ऐसा बनना चाहिए। लेकिन फेरोमैग्नेटिक सब्सटेंस के लिए ना थोड़ा मैथमेटिकल कम, और एक टॉपिक था पहले, अब हमें नहीं पढ़ना है वो हिस्टेरेसिस, अब हटा दिया गया एन सी ई आर टी, ठीक। तो हिस्टेरेसिस जो है ना उसमें हम लोग ऐसा पढ़ते थे बच्चों, एक्चुअली पान का पत्ता जैसा जो है ना ऐसे कर करके इस तरह से ना पान का पत्ता जैसे कुछ ग्राफ होता था, ठीक है, वो हम लोग पढ़ते थे, तो वो हट गया। तो अभी फिलहाल मान लो इतना तो समझ में आया है कि ये बढ़ेगा, ऐसे कुछ बढ़ेगा, तो ये प्रैक्टिकली जो है ना ऐसे बढ़ता है, ये इस तरह से ऐसे करके, यानी तार आप बांधते जाओ बहुत अच्छा मैग्नेट बनते जाएगा, तो तार बांधते जाओ बहुत अच्छा मैग्नेट बनते जा रहा, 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 एक बार जाकर के क्या करता है, सैचुरेट कर जाता है, तो ऐसा ग्राफ बनता है। अब है हिस्टेरिसिस वाला लूप पढ़ोगे ना तब जाकर के वो पत, पूरा डिटेल पता चलेगा कि क्या है। कोई जरूरत नहीं, समझ में आ गया ठीक है भैया बढ़ रहा है लीनियरली ना, थोड़ा सा एक्सपोनेंशियली मतलब हल्का टाइप से ऐसे थोड़ा बहुत भयानक ग्रोथ जैसा बढ़ता है, फिर जाके सैचुरेट कर गया। तो ये ग्राफ पूछा जाता है। नेक्स्ट यहां देखो, अब दो की जो बात कर रहे थे ना, वो एक टर्म है बच्चों, उसको बोलते हैं सुपर कंडक्टर। क्या है भाई सुपर कंडक्टर? तो बोलते हैं कि एक ऐसा मेटल्स होता है, ये पूरा एन सी ई आर टी का लाइन है, ठीक, मैं इसको एक्सप्लेन करने जा रहा हूं। तो these are metals, ऐसा मेटल होता है cooled to very low temperature, बहुत कम टेम्परेचर पर, which exhibits both perfect conductivity हो एंड परफेक्ट डायमैग्नेटिज्म हो। क्या हो भाई? परफेक्ट डायमैग्नेटिज्म हो। तो ये परफेक्ट डायमैग्नेटिज्म का मतलब क्या हो गया, क्या हो गया डायमैग्नेटिज्म का मतलब? ठीक है, देखते हैं। जैसे डायामैग्नेटिक सब्सटेंस का अगर हम लोग देखें तो ये कैसा था कि ये मान लो एक सब्सटेंस है, ठीक, इधर है नॉर्थ बच्चों, इधर है बड़ा सा साउथ। फील्ड लाइंस कैसे था, एक दो तीन चार पांच, और ये क्या है उल्टे डायरेक्शन में ये अलाइंड होता था।
उल्टे डायरेक्शन में ये अलाइंड होता था, है ना, पता है। तो ये देखो क्या हो जाएगा, ये नॉर्थ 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 ऐसा बन गया, साउथ साउथ साउथ। तो हम लोग क्या बोले थे कि भाई ऑपोजिट डायरेक्शन में ऐसे, यानी कि ये बी एम इस डायरेक्शन में है और इधर से मैग्नेटिक फील्ड आ रहा है एक्सटर्नल वाला, तो बी not इधर है, opposite direction magnetic field produce करता है, ठीक है। कुछ मैग्नेटिक फील्ड बोले थे कि अंदर से पास कर जाता है और कुछ करता है क्या, रिपेल, तो बाहर को रिपेल हो गया। देख लो जरा, ऐसे ही बनाए थे डायग्राम, बाहर को रिपेल कर दिया, ठीक। तो हल्का कुछ रिपेल किया है, कुछ अंदर पास किया है, तो ये डायमैग्नेटिक सब्सटेंस होता है। लेकिन जैसा ही हम बोलेंगे ना perfect diamagnetism, perfect diamagnetic substance, तो सोचो कि मतलब क्या होता है। ये कैसा है, उल्टा आदमी है, बात नहीं मानता है। परफेक्ट डायमैग्नेटिज्म का मतलब क्या हो गया कि एकदम नैनो लेवल में भी बात तुम्हारा नहीं मानने जा रहा है। <laughs> ऐसे देखो उल्टा आदमी ठीक है, लेकिन कुछ एक आध दूसरे हजार बात में एक बात मान जाता है, अंदर से पार करने देता है, सुनता है कि हम क्या कह रहे हैं, ठीक है, तो डायमैग्नेटिक है, लेकिन हजार में से एक ही बार मानता है, तो मेजोरिटी देखते हैं चलो नहीं मानता है। ये क्या है, परफेक्ट डायमैग्नेटिज्म। भैया ये एक भी अंदर से पार नहीं होने देगा, एक भी अंदर से पार नहीं होने देगा। तो नो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस अंदर बच्चों, तो जो भी ऐसे आता है ना, एक दो तीन चार पांच मान लो, तो ये भी गया किधर बाहर, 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 ये भी बाहर, ये भी बाहर, कहने का मतलब तो अंदर में मैग्नेटिक फील्ड लाइंस क्या हो गया पता है, नेट जो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस होता है ना, बी नेट, वो हो जाता है बच्चों जीरो। क्या होता है अंदर में, जीरो होता है, कोई भी मैग्नेटिक फील्ड लाइंस अंदर से पास नहीं करता है। इसी को बोलते हैं perfect diamagnetic substance, perfect diamagnetic substance, कोई अंदर मैग्नेटिक फील्ड लाइंस नहीं पार करेगा। तो सोचो बहुत सारा पैरामीटर्स अगर मैं बोलूं आप लोग को, ध्यान से देखो, net magnetic field lines zero का मतलब क्या हुआ, कैसे net magnetic field lines zero होगा, समझो कैसे नेट मैग्नेटिक फील्ड लाइंस अंदर जीरो होगा, देखना जरा। तो बोले कि भाई बी जो होता है ना वो होता है, देखो जरा, B naught plus B M, सही है क्या? बी क्या होता है, B naught plus B M. B naught था बच्चों एक्सटर्नल, एक्सटर्नल किधर था, बी not external जा रहा था इस साइड, और ये जो डायमैग्नेटिक सब्सटेंस होता है ऑपोजिट में प्रोड्यूस करता है बी एम, ठीक है। तो एक इधर कुछ एक्सटर्नल है, बी एम कुछ इधर है, लेकिन भैया अंदर से एक भी फील्ड लाइंस पार नहीं करने देता, सबको रिपेल कर करके बाहर भेजता, तो नेट मैग्नेटिक फील्ड जीरो हो गया। तो यानी कि this is क्या है, net magnetic field inside the substance, inside the substance, और वो हो जाता है क्या, जीरो।
क्या हो जाता है वो जीरो। तो कैसे जीरो होगा सोच करके देखो जरा, तो B naught plus B M जो हो जाएगा will be equal to zero. इसका मतलब कि बी एम जो हो जाएगा बच्चों वो क्या हो जाएगा, बोलो माइनस बी not हो गया है। क्या हो गया, B M is equal to क्या हो गया, माइनस बी not. यानी कि दस फील्ड लाइंस मान लो इधर अगर जा रहा होगा तो दस फील्ड लाइन इधर, नेट मैग्नेटिक फील्ड लाइंस अंदर से क्या है भाई, जीरो है। ये कहने का मतलब है कि नहीं। हेंस ये जैसे ही पता चला तो दूसरा चीज अगर मैं बोलता हूं what is काय, देखना जरा परफेक्ट डायमैग्नेटिक सब्सटेंस के लिए काय क्या होगा। काय है क्या, हम तार बांधते हैं ना, कितना अच्छा मैग्नेट जो है ना ये बना, ठीक है। इसी में अगर हम जो म्यू नॉट इधर लगा दिए, म्यू नॉट जब हम ऊपर लगा देते हैं तो ऊपर बन जाता है बी एम और नीचे बन जाता है क्या, बी not. भाई परफेक्ट डायमैग्नेटिज्म में देखो बी एम किसके बराबर होता है, माइनस बी not के बराबर, यानी ये माइनस बी not हो गया, नीचे बी not हो गया, सही है क्या? ये दोनों कट जाएगा, आंसर कितना आ गया, माइनस वन, यानी कि काई का वैल्यू क्या हो जाएगा बच्चों, माइनस वन हो जाएगा। और यही हम बता रहे थे कि काई का वैल्यू हो जाता माइनस वन, का मतलब क्या हुआ, जितना बी not इधर है उतना ही ऑपोजिट डायरेक्शन में जनरेट हो गया, सच that ये किसके लिए, डायमैग्नेटिक सब्सटेंस के लिए। एक तो ये समझ में आया, ठीक है। तीसरा पैरामीटर क्या है, म्यू आर क्या होगा, बोले म्यू आर होता है ना वन प्लस काय। भाई परफेक्ट डायमैग्नेटिज्म के लिए काय का वैल्यू अभी हमने देखा minus one, plus one minus one, answer क्या आ जाएगा, जीरो। हेंस म्यू आर होता है बच्चों जीरो। क्या ये चीज बहुत अच्छे से समझ में आया क्या? अक्सर ये चीजें अनक्लियर रहते हैं बच्चों, इतना डिटेलिंग में नहीं बताता है, बस पढ़ दिया लोग, हाँ ठीक है, हाँ अब मान लेता है कि आपको समझ में आ गया होगा, ठीक। <laughs> हमको कहाँ से समझ में आएगा भाई, जन्म लिए थे तो कोई बताया था क्या? <laughs> नहीं, तो समझ में कहाँ से आएगा। तो ये यानी कि परफेक्ट डायमैग्नेटिज्म का मतलब हो गया कि काय बराबर होगा माइनस वन और म्यू आर का वैल्यू हो गया जीरो। अब ऐसे समझ लो, म्यू आर जीरो का मतलब म्यू आर होता है म्यू बटे म्यू नॉट, यानी म्यू नॉट है वैक्यूम में, वैक्यूम में जितना फील्ड लाइन जा रहा था उसके कंपैरिजन में सब्सटेंस के अंदर से कितना जाएगा, कितना जाएगा, जीरो। देखो पूरे रिपेल कर दिया, कुछ जाता ही नहीं है, तो यानी जीरो, यानी कि ठीक है। Here the field lines are completely expelled, बाहर कर दिया जाता है। तो ये सुपर कंडक्टर क्या करता है बच्चों, देखो repels a magnet and is also repelled by the magnet, यानी कि भाई super conductor perfect diamagnetic substance जो होता है वो करता क्या होगा, सोचो, आ, ये नॉर्थ होगा ना, यहाँ पर साउथ क्यों लिखा है भाई, मतलब ये नॉर्थ और ये साउथ, तो सोचो क्या है परफेक्ट, मतलब पूरे रिपेल किया, मतलब क्या इस side north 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 हो गया होगा, तो भैया नॉर्थ नॉर्थ भयानक रिपल्सन ऐसे दिया, तो परफेक्ट रिपल्सन यहां पर कर दिया है सारे मैग्नेटिक फील्ड लाइंस का। बता चुके थे डायमैग्नेटिक रिपल्सन करता है बच्चों, परफेक्ट पूरे रिपेल कर दिया, ठीक है। कौन सा लाइन हम लोग पढ़ रहे थे, हाँ, कि ये सुपर कंडक्टर जो perfect diamagnetic repels magnet, ठीक है। देखो ये नॉर्थ क्या करेगा, जो बाहर में एक्सटर्नल को मैग्नेट रखोगे ना वो उसको धक्का देगा। भैया न्यूटन्स थर्ड लॉ है, वो उसको जितना फोर्स से धक्का देगा तो वो भी इसको धक्का देगा, तो दोनों में क्या होगा, repulsion with the same force, equal and opposite in direction, मतलब equal in magnitude opposite in direction हो गया। हाँ ठीक है। अब देखो ये क्या है, एक साइंटिस्ट है उनका नाम है मेसनर। क्या है, मेसनर। तो मेसनर इफेक्ट एन सी ई आर टी लिखता है कि देखो the phenomenon of perfect diamagnetism, ये जो परफेक्ट डायमैग्नेटिज्म का पूरा एक्सप्लेनेशन जो बताइए, जो फिनोमिनन होता है बच्चों इन सुपर कंडक्टर्स, इसी को कहते हैं मेसनर इफेक्ट, यानी वही उन्होंने ही ये सब खोज किया होगा, ठीक। अच्छा खोज किए तो इसका क्या यूज है भाई धरती पर, इसका यूज होता है सुपर कंडक्टर से ना। देखो super conducting magnets are used for running magnetic levitated superfast trains. Magnetically levitated superfast trains, नाम सुने हो मैग्लेव ट्रेन्स, नाम सुने हो बच्चों magnetic levitated trains, magnet maglev trains जिसको बोलते हैं। यूट्यूब में वीडियो सर्च करके देखना, एग्जैक्ट कंट्री मुझे नहीं पता, लेकिन चाइना जापान में जो है ना मैग्नेटिक लेविटेटेड ट्रेन्स होता है। जैसे मान लो ट्रैक भी है नॉर्थ मैग्नेट का बना हुआ, नॉर्थ पोल ये हो गया भैया, ट्रेन का जो ये है ना चक्का समझ लो वो भी नॉर्थ पोल। अब नॉर्थ नॉर्थ में रिपल्सन होगा, ठीक, रिपल्सन होगा तो दोनों हवा में रहता है, अब बस चलेगा ऐसे करके, ठीक है, बहुत स्मूथ जर्नी, घर्षण रगड़ाहट होता ही नहीं है, बहुत भयानक स्पीड से चलता है, पाँच सौ छः सौ किलोमीटर समझ लो इस तरह से, ठीक है। उसके अंदर का प्रिंसिपल मैंने ओवरव्यू बता दिया कि भाई मैग्नेट का यूज करके जो है सुपर कंडक्टिंग मैग्नेट्स, यही सब थ्योरी यूज करके मैग्लेव ट्रेन चलता है। आ जाओ, कितना भयानक एक्सप्लेनेशन था, ओ God. Non uniform magnetic field होगा तब कैसा ये सब बिहेव करेगा, नॉन यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड, ठीक है। तो अगर हम बोले कि यूनिफॉर्म जो मैग्नेटिक फील्ड होता है वो कैसा होता है, तो बोलते हैं वो तीन लाइन, मतलब ये पैरामीटर जो है ना फुलफिल करना चाहिए, स्ट्रेट लाइंस हो, पैरेलल टू ईच अदर हो, इक्विडिस्टेंट फ्रॉम ईच अदर अगर हो तो उसको बोलते हैं कि यूनिफॉर्म फील्ड है, ठीक है। यूनिफॉर्म में मान लो कि यहाँ पर एक पॉइंट है P, यहाँ पर पॉइंट है Q, तो भैया दोनों जगह पर मैग्नेटिक फील्ड लाइंस, मतलब मैग्नेटिक फील्ड का जो स्ट्रेंथ होगा वो क्या होगा, सेम होता है। ये यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड है। लेकिन अगर नॉन यूनिफॉर्म का बात किया जाए तो तो हम कैसे बनाएं, तो नॉन यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड बनाने का जो तरीका होता है बच्चों, ऐसे बना दो, ऐसे। तो जहां पर क्लोजली स्पेस्ड है ना, ये हो जाएगा स्ट्रांग, मतलब यहाँ का मैग्नेटिक फील्ड का स्ट्रेंथ ज्यादा होगा, जहां पर थोड़ा दूर फैला हुआ मैग्नेटिक फील्ड का स्ट्रेंथ क्या हो जाएगा, कम। It signifies that कि भैया ये कैसा नॉन यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड है, तो ये जगह स्ट्रांग मैग्नेटिक फील्ड होगा और ये क्या हो गया, वीक मैग्नेटिक फील्ड हो गया, ठीक है। तो नॉन यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड में बोलता है क्या कि अगर ऐसे सब्सटेंस को ले जाके रखोगे ना तो क्या होगा। तो मैं डायग्राम से बच्चों बताता हूं, फिर यहां पर आता हूं एक एक करके, ठीक, डायग्राम से करके बताता हूं। देखो आता हूं इस पॉइंट पर, थोड़ा डायग्राम, डायमैग्नेटिक मान लो, तो इधर से मैग्नेटिक फील्ड लाइंस निकल रहा है, मतलब इधर होगा नॉर्थ पोल, इधर होगा साउथ पोल, तो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस ऐसे। यहां पर क्लोजली स्पेस्ड है तो मतलब क्या बोलोगे, स्ट्रॉन्गर स्ट्रॉन्गर मैग्नेटिक फील्ड है यहां पर, इस साइड फैला हुआ है तो वीकर मैग्नेटिक फील्ड ये है, ठीक है। और मैंने रखा डायमैग्नेटिक सब्सटेंस। जब भी डायमैग्नेटिक सब्सटेंस रखते हैं ना, हमें पता है कि ऑपोजिट डायरेक्शन में क्या होता है, इसमें डायपोल मोमेंट इंड्यूस होता है, तो ये नॉर्थ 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 इधर बनता है, साउथ साउथ इधर। सोचो कि क्या होगा, ऐसे ही समझ में आ जाएगा। ये नॉर्थ ये नॉर्थ मारेगा धक्का, तो मारेगा धक्का तो ये उड़ जाएगा किधर, इधर। फोर्स लगा इस डायरेक्शन में है कि नहीं, इधर, तो जाने लगेगा इधर, तो भैया इसका मूवमेंट इधर हो जाएगा, मूवमेंट डायरेक्शन किधर हो जाएगा सोचो जरा, इस साइड से उस साइड जाने लगेगा, धक्का मारेगा तो। अब ऐसे सोचोगे सर नॉर्थ भी धक्का मारा, सर साउथ भी धक्का मारा। बच्चों यहाँ ध्यान से देखो, यहाँ का स्ट्रेंथ ज़्यादा है यहाँ पर, है ना, तो इस साइड नॉर्थ नॉर्थ जो स्ट्रेंथ मैग्नेटिक नॉर्थ ज़्यादा ज़्यादा है, क्या है यहाँ पर थोड़ा ज़्यादा है, ठीक, तो ज़्यादा स्ट्रेंथ का मैग्नेटिक फील्ड वो मारेगा धक्का, तो इस साइड वाला फोर्स थोड़ा ज़्यादा लगेगा। यह है थोड़ा सा कम, तो साउथ साउथ रिपल्सन वाला जो होगा थोड़ा कम, लेकिन इस साइड वाला लगेगा थोड़ा ज़्यादा, तो भैया नेट किधर होगा, इधर फेंकाएगा, तो ये इधर भागेगा, तो ये भागा किधर, तो बोलेंगे स्ट्रॉन्गर से लेकर के वीकर के तरफ ये सब्सटेंस भागना चालू कर देगा। कौन, डायामैग्नेटिक। तो बोले diamagnetic substance when it is placed in non uniform magnetic field starts moving from stronger magnetic field region to weaker magnetic field region. आ जाओ पढ़ो भाई, they move from stronger to weaker region of magnetic field, सही है। तो ये दोनों का कहानी जो है थोड़ा सा एक साथ बताता हूं। देखो यहाँ Para और ferro, stronger weaker, stronger weaker. Paramagnetic रखते हैं तो हमें पता क्या है कि ये नॉर्थ इधर है ना, तो सेम डायरेक्शन में क्या होता है बच्चों, सेम डायरेक्शन में, इसी डायरेक्शन में क्या होता है, ये इंड्यूस होता है। तो हमें पता है कि देखो ये साउथ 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 बन गया, ये नॉर्थ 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 ऐसा बन जाता है। अब यहां पर मैग्नेटिक फील्ड का स्ट्रेंथ ज्यादा है, सोच लो अगर ज्यादा है तो यही इफेक्ट हमें दिखाई देगा, है ना। तो क्या है, ये नॉर्थ ये साउथ पकड़ के खींच लेगा, पकड़ करके इसको खींच लेगा, यानी फोर्स का डायरेक्शन हो गया इधर इधर, तो ये हो जाएगा क्या, मूवमेंट डायरेक्शन, मूवमेंट डायरेक्शन, ठीक है। तो मान लो यहां पर तीन साउथ हमने बनाया बच्चों, कितना बनाया, तीन साउथ। पता है कि हाँ भैया एक्सटर्नल मैग्नेट से अट्रैक्ट होता है, तो it starts moving from किधर, वीकर टू स्ट्रॉन्गर रीजन। अच्छा, तो ये इसका हल क्या होगा भैया, इसमें एक दो तीन चार पाँच छः ऐसा कुछ होता है, एक दो तीन चार पाँच छः, बहुत भयानक। तो ये south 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 हो गया <laughs> ये नॉर्थ नॉर्थ नॉर्थ, बहुत नॉर्थ है यहाँ पर, तो इसके कंपैरिजन में थोड़ा ज़्यादा हो गया। सॉरी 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 सॉरी, उल्टा डायरेक्शन ही बना दिए, एक सेकंड बच्चों, एक सेकंड भैया, फेरो है, फेरो इन the direction, जिधर एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड उधर होता है ना, जोश जोश में जोश जोश में थोड़ा धन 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 उसी डायरेक्शन में होता है ना, सेम डायरेक्शन, जिधर एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड है उधर ही होगा, लेकिन थोड़ा ज़्यादा अच्छा आदमी है तो भैया मेरा बात मानता है। देखो मैं ऐसे बोलता हूँ इधर ही जाता है, ठीक है। तो ये हो गया south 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 south, इधर हो गया north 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 north. सोचो कि क्या होगा, यहाँ का मैग्नेटिक फील्ड का स्ट्रेंथ है ज़्यादा, तो ये नॉर्थ साउथ को पकड़ करके लेगा क्या, खींच, तो फोर्स का डायरेक्शन हो गया इधर, तो इंटर्न भागना इधर चालू करेगा। ये हो गया मूवमेंट डायरेक्शन, यानी कि ये जो मूवमेंट डायरेक्शन होगा तो ये कैसे इधर मूव करेगा बच्चों, स्लोली, धीरे से। मान लो अगर ये मूव करता है, क्यों अट्रैक्ट कर रहा है, ठीक है, तीन साउथ ऐसे दिख रहा है, अट्रैक्ट हुआ, यहाँ भैया दस पंद्रह साउथ है, पकड़ करके ज़्यादा स्पीड से खींचेगा, तो ये कैसे हो जाएगा फास्ट, यानी कि quickly start moving from weaker to stronger, ये slowly start moving from weaker to stronger. Her line के साथ अगर डायग्राम एसोसिएटेड है तो समझ में नेक्स्ट लेवल से आता है, they move from weaker to stronger. कैसे, स्लोली, वीकर टू स्ट्रॉन्गर कैसे जाता है, स्लोली, तो भैया ये रैपिडली जाएगा, weaker to stronger region of magnetic field rapidly. हो गया। चलो नेक्स्ट क्या है भाई, ये देखिए जरा नेक्स्ट प्रॉपर्टी बोलता है कि effect of magnet on solution. Solution का मतलब ना कि लिक्विड सॉल्यूशन हम लोग लगाते हैं आ, किसका, पैरामैग्नेटिक फेरो, ये डाई और फेरो। तो बच्चों फेरो तो क्या है कि भाई सॉलिड सिर्फ होता है, तो नो लिक्विड इस फेरोमैग्नेटिक, तो इसको तो हम हटा देंगे। तो पढ़ने किसको जा रहे हैं, सिर्फ डाया और पैरा को। क्या है डाया और पैरा, पढ़ने क्या जा रहे हैं, इफेक्ट ऑफ मैग्नेट समझना जरा कि when this substance diamagnetic is poured in a U tube, ये वाला यूट्यूब नहीं जो हम जिस पर लेक्चर रिकॉर्ड कर रहे हैं, नहीं, यूट्यूब कैसा, ऐसा ऐसा यूट्यूब देखो जरा, ऐसा यूट्यूब है ना, यूट्यूब ऐसा बना हुआ है। तो बोलता है कि जब इसमें डायमैग्नेटिक सॉल्यूशन लिक्विड जो है ना हमने इस यूट्यूब में पोर कर दिया और एक आर्म के तरफ हमने क्या किया, एक स्ट्रॉन्ग मैग्नेट ऐसा लगा दिए यहां पर, ठीक है, बताना है कि क्या होगा। अच्छा तो बोलता है and one arm is placed between the poles of strong magnet, तो बोलता है क्या, level of the solution in that arm is lowered. क्या बोलता है, डायमैग्नेटिक सॉल्यूशन जो है ना उसका लेवल नीचे घटने लगेगा, और पैरामैग्नेटिक में वही चीज कि level of the solution in that arm क्या होता है, बढ़ने लगता है। बताओ भाई कैसे, अनिल सर डायग्राम से समझाओ, नहीं तो पता नहीं चलेगा। ठीक है बताता हूं, आ जाओ ध्यान से देखना। ये है डायमैग्नेटिक सॉल्यूशन। और डायमैग्नेटिक हम क्या जानते हैं, रिपल्सन है ना, मेरा बात नहीं मानता है, रिपेल करता है, डायरेक्ट दिमाग में बैठा लेते हैं। यानी कि जहां पर नॉर्थ होगा ना वहां पर नॉर्थ आ जाएगा, सच that repulsion होगा। तो देखो ये नॉर्थ यहां पर है ना, तो इस साइड सब्सटेंस में क्या होगा बच्चों, नॉर्थ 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 ही हो जाएगा, सच that ये रिपेल करेगा।
क्योंकि भैया डायमैग्नेटिक है। हम बोलेंगे नॉर्थ, वो बोलेगा भी नॉर्थ, रिपेल करेगा मेरा बात को। हम बोलेंगे साउथ, तो भैया ये साउथ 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 हो जाएगा, देख लो, है कि नहीं। इसके कंपैरिजन में पैरामैग्नेटिक का क्या हाल है, ये पैरामैग्नेटिक सब्सटेंस है। पैरामैग्नेटिक मेरा बात मानता है, हाँ कैसे मानेगा, हम बोलेंगे नॉर्थ, ठीक है, तो मेरा बात से अट्रैक्ट होगा। अट्रैक्ट के कब होगा सोचो जरा, जब ये खुद डेवलप कर लेगा साउथ साउथ साउथ। हम नॉर्थ बोले वो साउथ, मतलब क्या हुआ, मेरा बात को मान लिया, खींच लिया मेरा बात को, अट्रैक्ट कर लिया, हाँ सर ऐसे ही पढ़ाई करेंगे, ठीक है। हम बोले साउथ, बिल्कुल कैसे मेरे बात से अट्रैक्ट होगा, ये नॉर्थ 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 ऐसा करके कर लेता है, तभी अट्रैक्ट होता है, ठीक। देखो नॉर्थ नॉर्थ मारा रिपल्सन, रिपल्सन मारा तो एक फोर्स लगा इधर, देखो धड़ाक से। फिर साउथ साउथ मारा रिपल्सन, एक फोर्स लगा इधर, तो एक इधर लिक्विड पर लगा, एक लिक्विड पर इधर लगा, दोनों का रिजल्टेंट सोचो किधर लगेगा, इस साइड, तो this is the resultant force. और भैया लिक्विड पर रिजल्टेंट फोर्स नीचे लगेगा तो लेवल क्या होगा बच्चों, नीचे भागेगा, यानी कि level of the liquid solution is lowered, क्या हो जाएगा, लोवर्ड हो जाएगा। तो सही है क्या, डायमैग्नेटिक में देखो क्या हो जाता है, लोवर्ड हो जाता है, ठीक है। ऐसा ही एक्सप्लेनेशन से इसको बता दो कि ऊपर जाएगा कैसे, देखो साउथ साउथ साउथ, नॉर्थ के तरफ क्या हो जाएगा, अट्रैक्ट हो जाएगा, तो एक फोर्स लगा इधर, ये इधर देखो नॉर्थ है, नॉर्थ साउथ की तरफ अट्रैक्ट हो जाएगा, तो एक फोर्स लगा इधर, तो एक इधर एक इधर, रिजल्टेंट किधर, रिजल्टेंट फोर्स ऊपर की ओर लगा, तो ये वाला जो लिक्विड है ऊपर भाग जाता है। वही मतलब कहने को होता नहीं हो गया, एक्सटर्नल कोई बात बोला तो उधर अट्रैक्ट हो गया, एक्सटर्नल कोई बात बोला तो भैया भाग गया, नहीं माना मेरा बात, डायमैग्नेटिक मानता ही नहीं है, खराब आदमी है <laughs> ये नहीं होता है। प्रॉपर्टी नंबर इलेवन हो गया क्लियर, सारे प्रॉपर्टी समझा ही दूंगा जितना है भाई, आ जाओ सब एक करके लाइन में लग जाओ। Shape of liquid in a glass, कटोरा जैसा ना एक शीशा, ठीक है, ऐसा कटोरा जैसा शीशा में क्या करते हैं हम, डायमैग्नेटिक, पैरामैग्नेटिक और फेरोमैग्नेटिक सब्सटेंस रखेंगे और एक मैग्नेट नीचे रख देंगे, फिर देखेंगे कि उसका शेप ऑफ the जो सब्सटेंस है वो कैसा बनता है। तो पहले जब कटोरा में लेकर के मान लो डायमैग्नेटिक सब्सटेंस रख दिया ऐसे ही, कोई मैग्नेट वैग्नेट है नहीं ऐसे, तो कैसे रहेगा, फ्लैट, ठीक है। चाहे पैरामैग्नेटिक सब्सटेंस रखो कैसे रहेगा, फ्लैट कटोरा में, है ना, हो गया। लेकिन जब नीचे मैग्नेट लगा देते हैं तब क्या होता है, वो बोलता है कि शेप बताओ कि क्या। तो देखो क्या है, हम लोग पढ़ने क्या जा रहे हैं बच्चों डायमैग्नेटिक में, शेप ऑफ डायमैग्नेटिक लिक्विड हमें देखना है in a glass and kept over two magnetic poles. Kept over क्या, टू मैग्नेटिक पोल्स। ये शेप कैसा होगा, तो वो देखो ऐसा हम लोग बना करके रखे हैं कि डायमैग्नेटिक लिक्विड, ये एक कटोरा है, इसमें हमने ऐसे डाल दिया, ठीक है, इसमें हमने डाल दिया, तो इनिशियली जो है ना ये ऐसा है, इनिशियली ऐसा है।
भरा हुआ। बोलता है क्या, अब वही कटोरा को ना two poles of the magnet पर रख दिए, two poles of the magnet पर रख दिए, लेकिन उस मैग्नेटिक पोल्स को कर क्या रहे हैं बच्चों, एक बार रखते हैं थोड़ा सा दूर, ठीक, और एक बार कर देते हैं नजदीक। तो बताओ कि इसका शेप जो है ना कैसे चेंज करेगा। तो जैसा डायमैग्नेटिक है ना वैसा ही पैरामैग्नेटिक के लिए करेंगे। इनिशियली पैरामैग्नेटिक सब्सटेंस हमने डाल दिया, ठीक है, इनिशियली पैरामैग्नेटिक सब्सटेंस हमने डाल दिया, पोल्स ऑफ the magnet पर रखे पहले दूर नजदीक, बताओ कि क्या शेप बनेगा। तो ऐसा सवाल पूछता है। आते हैं इस पर जरा, है क्या डायमैग्नेटिक? डायमैग्नेटिक खराब है, मेरा बात नहीं मानता है, हाँ ठीक है, बस एक ही बात बोलेंगे धड़ाक से आंसर हो जाएगा। देखो तो इनिशियली ऐसे है, होगा क्या, बोले ये है नॉर्थ, तो बच्चों नॉर्थ पोल और साउथ पोल ना थोड़ा सा दूर है, थोड़ा सा दूर है, तो हमको पता है कि पोल का स्ट्रेंथ यहाँ ज्यादा होता है, पोल का स्ट्रेंथ यहाँ ज्यादा होता है, तो इस जगह पर क्या होगा, वीकर मैग्नेटिक फील्ड होगा, बोलो कि नहीं, वीकर मैग्नेटिक फील्ड होगा यहाँ। क्यों, पोल है मैग्नेटिक लेकिन दूर है, तो भाई पोल के पास स्ट्रेंथ है, पोल के पास स्ट्रेंथ है, तो बीच में थोड़ा वीकर हो गया, तो ये वीकर मैग्नेटिक फील्ड हो गया। यहाँ पर क्या बोलोगे कि स्ट्रॉन्गर मैग्नेटिक फील्ड है, यहाँ पर क्या बोलोगे, स्ट्रॉन्गर। दोनों रीजन से बता सकता हूं, चलो एक शॉर्टकट तरीका से बताता हूं। ये स्ट्रॉन्गर है तो इस जगह पर स्ट्रॉन्गर मैग्नेटिक फील्ड है, इस जगह पर स्ट्रॉन्गर है और बीच में है वीकर। डायमैग्नेटिक किधर भागता है, डायमैग्नेटिक किधर भागता है, किधर भागता है डायमैग्नेटिक। देखो जरा, रिपल्सन हो जाता है भैया, है ना, जहां पर स्ट्रॉन्गर रहेगा उधर से भाग जाएगा किधर, वीकर के तरफ। तो ये स्ट्रॉन्गर से वीकर के तरफ ये सब्सटेंस भागता है, स्ट्रॉन्गर से वीकर के तरफ भागता है। और ये दोनों क्या करता था, ये दोनों वीकर से स्ट्रॉन्गर तरफ आता था, वीकर से स्ट्रॉन्गर तरफ आता था, ठीक। तो पहले डायमैग्नेटिक का देखते हैं कि स्ट्रॉन्गर जहां रहता है ना वहां से ये भाग जाएगा वीकर के तरफ, ठीक। आ जाओ, जहां स्ट्रॉन्गर है ना सब्सटेंस बच्चों, यहां से ये भागेगा, तो स्ट्रॉन्गर यहां पर है तो इस जगह पर देखो क्या होगा, भागेगा भागेगा। ये स्ट्रॉन्गर मैग्नेटिक फील्ड है ना यहां पर, यहां से भागेगा तो यहां पर नहीं रहेगा लिक्विड, यहां पर भी नहीं रहेगा लिक्विड, भागा और वीकर के पास चला आया। तो शेप कैसा बन जाएगा वो देखो जरा, शेप कैसा बन जाएगा। तो बोले कि स्ट्रॉन्गर की तरफ से भाग गया, तो भैया भाग गया तो वीकर के पास क्या हुआ, ये आ गया, ये देखो, और सब्सटेंस ऐसा बन गया। तो ओरिजिनली कैसा था और बाद में कैसा हो गया, आया बात समझ में। स्ट्रॉन्गर से भागा, भागो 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 भागो, वीकर के तरफ आकर के खड़ा हो गया। और ऐसे कैसे समझ सकते थे भाई, डायमैग्नेटिक सब्सटेंस है ना, अगर ये नॉर्थ है ना तो repulsion north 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 हो जाता है। यहाँ देखो जरा ये substance such that north north repulsion, भाग गया। दूसरे तरीका साउथ, भैया बात ही नहीं मानता है, साउथ बोलते हैं तो ये रिपेल करता मेरा बात को, तो साउथ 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 हो जाता है, तो यहाँ का लिक्विड रिपेल होकर भाग गया, तो इधर आ गया, देख लो जरा, ये भी ठीक है। दूसरा यहाँ देख लो, अब जब नजदीक ला दिए ना तब क्या हुआ, तो नजदीक ला दिए ना तो इस जगह पर स्ट्रॉन्ग मैग्नेटिक फील्ड है, कैसा है, स्ट्रॉन्ग, लेकिन दूर इस साइड देखोगे तो वीक।
मैग्नेटिक फील्ड है। थोड़ा दूर देखोगे तो इस साइड क्या हो जाएगा, वीक मैग्नेटिक फील्ड है। क्यों? क्योंकि दोनों पोल जो है ना अब हम सटा दिए तो यहीं पर स्ट्रेंथ है ज्यादा, यहीं पर स्ट्रेंथ क्या है ज्यादा। फिर देखो दोनों तरीका से बना सकते हो। एक तो क्या ये बोले बच्चों, स्ट्रॉन्गर से भाग के वीकर की तरफ चला जाता है। स्ट्रॉन्गर है ना यहाँ से भाग जाएगा, स्ट्रॉन्गर है ना यहाँ से ये भाग जाएगा, डर करके चला जाएगा वीकर के तरफ, चला जाएगा वीकर के तरफ, तो यहाँ रहेगा ही नहीं है, इस जगह पर ना सेंटर पर रहेगा ही नहीं। तो नहीं रहेगा तो कैसे रहेगा, देखो जरा इस साइड चला जाएगा ऐसे, यहाँ बीच में नहीं रहेगा, ठीक है, फिर इधर भाग जाएगा। देखो शेप ऐसा बन जाता है। लॉजिक समझ में आया? और वैसे भी कर सकते थे कि साउथ है ना तो यहाँ पर साउथ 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 हो जाएगा, ठीक है, तो इस जगह पर जो है ना साउथ साउथ रिपेल कर दिया, तो यहाँ पर से गया। फिर ये नॉर्थ है ना तो नॉर्थ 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 इधर, तो नॉर्थ से भी क्या हुआ, नॉर्थ नॉर्थ रिपेल कर दिया, साउथ साउथ रिपेल, तो बीच से गया भाग भाग गया तो इधर उधर फैल गया ये। सिमिलरली इसका एनालिसिस कैसे करोगे, तो पहले पूरा फैला हुआ है, पहले पूरा फैला हुआ है, आ जाओ, पैरामैग्नेटिक है जो बात मेरा मानता है, इस जगह कैसा है, ये है थोड़ा सा वीक, दूर है तो वीकर मैग्नेटिक फील्ड है, और यहां पर स्ट्रेंथ है ज्यादा, स्ट्रॉन्ग फील्ड, यहां पर स्ट्रॉन्ग फील्ड। तो जैसे कैसे ये स्ट्रॉन्गर से वीकर के तरफ गया, तो ये क्या है बच्चों, वीकर से स्ट्रॉन्गर के तरफ जाता है। वीकर से ना, पहले ऐसे था ना, तो वीकर से ये भागेगा किधर, स्ट्रॉन्गर के तरफ, यानी वीकर के पास रहेगा ही नहीं, वीकर के पास नहीं रहेगा, स्ट्रॉन्गर के तरफ जाएगा, वीकर के पास रहता ही नहीं है, वीकर के पास नहीं रहेगा, स्ट्रॉन्गर के तरफ डर से ये भाग जाता है ऐसे। एक तो ये हुआ कि वो रटंती विद्या से कर लिया कि वीकर से वीकर के पास नहीं रहेगा, स्ट्रॉन्गर के तरफ स्ट्रॉन्गर के तरफ भागा। दूसरा होता है क्या, ये अच्छा आदमी होता है, पैरामैग्नेटिक मेरा बात मानता है, नॉर्थ है ना तो भैया साउथ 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 कर करके सारे लिक्विड अट्रैक्ट हो गए, बात मानो बात मानो सर का, ठीक है, ये साउथ है, बात मानो, नॉर्थ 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 सब अट्रैक्ट होकर इधर आओ, बात मानो कैसे I T निकलेगा, ठीक है, तो ये लोग तैयारी इधर आके करता है <laughs> बात मान करके। उसमें हाँ थक गया मैं, कितना बताना पड़ता है, ठीक है। अब यहां पर ही होगा ये स्ट्रॉन्ग मैग्नेटिक फील्ड, और दूर रीजन में अगर जाओगे तो ये कैसा हो जाएगा, वीक। दूर में जाएंगे तो क्या हो जाएगा, वीक। दूर में जाएंगे तो कैसा हो जाएगा, वीक, वीक मैग्नेटिक फील्ड, बीच में स्ट्रॉन्ग है। तो ये क्या होता है देख ले, वीकर से स्ट्रॉन्गर के तरफ भागता है, तो भाई भगा दो, वीकर से क्या होगा, भागेगा किधर, स्ट्रॉन्गर के तरफ, तो स्ट्रॉन्गर के तरफ क्या होता है, ये भागता है ऐसे, वीकर से भाग गया, वीकर से भाग गया, यहां पर आकर के ये जमा हो जाता है। ठीक है, समझ में आ ही गया बच्चों, है कि नहीं।
अब ऐसे भी कह सकते हो कि चलो बोल ही देते हैं कि नॉर्थ है तो सारे साउथ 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 अट्रैक्ट होके यहाँ पर आ गया, मतलब इधर था ना सब साउथ अट्रैक्ट होके इधर आ गया, ये साउथ है ना तो सब नॉर्थ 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 यहाँ पर अट्रैक्शन होता है तो इस साइड चला आया, इसलिए सब बीच में जाकर के जमा हो गया, तो शेप ऐसा बनता है। तो ये दोनों था, देखो कि शेप कैसा होगा तो हमने बना दिया, shape of paramagnetic in a glass and kept over two magnetic poles कैसा होगा बना दिया। वो लिक्विड तो होता ही नहीं है ferromagnet, no liquid is ferromagnet. तो बारह नंबर हो गया बच्चों। अब आते हैं हम लोग जरा suspension of rod in magnetic field, suspension of rod in magnetic field में क्या होगा, ठीक है। तो देखो क्या है, डायमैग्नेटिक पैरा और फेरो में जैसे बोलते हैं कि मान लो चलो इसे शुरू करते हैं, ठीक है, किसी से भी कर सकते हैं, आप तो तेज बन गए हो आप लोग, है कि नहीं। If a rod of diamagnetic material is suspended freely between two magnetic poles, यानी हमको करना क्या है कि दो यहाँ पर ना पोल बनाएंगे, नॉर्थ पोल साउथ पोल बना दिए, उसमें एक रॉड को क्या करेंगे हम, जैसे मान लो ये रॉड हो गया, ठीक है, तो एक डायमैग्नेटिक रॉड को क्या करेंगे, फ्रीली सस्पेंड कर देंगे। तो मान लो हमने फ्रीली क्या कर दिया, डायमैग्नेटिक है, कैसा ये डायमैग्नेटिक सस्पेंड कर दिया। तो डायमैग्नेटिक करता क्या है, between the poles of magnet है, तो सोचो ये नॉर्थ है तो हमें पता है कि रॉड अगर ऐसे मान लो फ्रीली ऐसे सस्पेंड कर दिया, ठीक है, रॉड, यह है नॉर्थ पोल, तो इस एंड में क्या हो जाएगा, रिपल्सन, नॉर्थ नॉर्थ मारेगा धक्का, <laughs> है ना। तो मैं आपको करके बताता हूँ, देखो मान लो ये दीवार नॉर्थ पोल, ये दीवार साउथ पोल हो गया, ठीक। अब एक रॉड को रखता हूं, मान लो रैंडम ऐसे मैंने रख दिया, let it be, और यहां से एक रस्सी से हैंग कर दिया, ठीक। भाई जो नजदीक है ना नॉर्थ पोल के, होगा क्या, ये बात तो मानेगा नहीं, नॉर्थ बोलेगा नॉर्थ, ये बोलेगा रिपेल करेगा, यानी ये ये एंड बन जाएगा नॉर्थ, और ये है साउथ, रिपेल करेगा तो ये एंड बन जाएगा साउथ, यानी क्या होगा, ये साउथ ही साउथ को मारेगा धक्का इधर, और ये नॉर्थ मारेगा नॉर्थ को धक्का इधर, तो नॉर्थ मारा इधर, साउथ मारा इधर, धड़ाक से हो गया ऐसे, क्या हो जाएगा, धड़ाक से हो गया ऐसे, यानी कि जैसा मैग्नेटिक फील्ड है ना उसके परपेंडिकुलर ये रॉड क्या हो जाएगा, प्लेस हो जाएगा, क्या हो जाएगा, परपेंडिकुलर प्लेस हो जाएगा ऐसे, ठीक। तो ये इस तरह से नहीं रहेगा, परपेंडिकुलर हो जाएगा बच्चों, इसीलिए इसको क्या बोला जाता है अभी बताता हूं डायग्राम से। तो if a rod of diamagnetic material is suspended freely between two magnetic poles, then it becomes perpendicular to the magnetic field. Magnetic field ऐसे था, उसके परपेंडिकुलर हो जाएगा। कौन, डायमैग्नेटिक सब्सटेंस। तो देखो ऐसे ये, तो ये नॉर्थ, ये नॉर्थ हो जाएगा, रिपल्सन मारेगा इधर फोर्स, ठीक, ये साउथ, ये हो जाएगा साउथ, ये साउथ साउथ मारेगा फोर्स इधर, तो धड़ाक से ये क्या हो जाएगा सीधा। हेंस जो डायग्राम बनेगा ना, ये नॉर्थ ये साउथ, तो बोलेंगे this rod becomes perpendicular. देखो जरा मैग्नेटिक फील्ड कैसे है, ऐसे, और ये है क्या, परपेंडिकुलर नाइंटी डिग्री पर ये हो जाता है डायमैग्नेटिक रॉड। पैरामैग्नेटिक बच्चों, पैरामैग्नेटिक क्या है, मान लो कि फ्रीली सस्पेंड करके ना ऐसे ला करके ऐसे रख दिए, मान लो फ्रीली हमने क्या किया, सस्पेंड कर दिया, ठीक है। तो सोचो क्या होगा, हम बोलेंगे नॉर्थ, ये अच्छा आदमी है भैया, अट्रैक्ट हो जाता है मेरे बातों से, ठीक है, साउथ हो गया। हम बोले साउथ तो ये नॉर्थ हो गया। सोचो क्या होगा, इस पर फोर्स लगा इधर, इस पर फोर्स लगा इधर, तो ऐसे था ये गिरेगा ऐसे, देख लो धड़ाक से, है ना, साउथ ऐसे हो जाएगा, नॉर्थ तरफ अट्रैक्टेड, नॉर्थ ऐसे, यानी this becomes parallel to the क्या हो जाएगा, मैग्नेटिक फील्ड लाइन्स। यानी कि इसका अगर बनाओगे this is north, this is south, तो ये जो है ना इस तरह से अलाइन हो जाएगा, तो ये साउथ ये नॉर्थ, मैग्नेटिक फील्ड लाइन ऐसे, तो उसके पैरेलल हो जाता है, रॉड बिकम्स पैरेलल। सिमिलरली ये वाला भी, ये तो और भी अच्छा मैग्नेट हो, होता है भाई, तो ऐसे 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 करोगे तो समझ लो नॉर्थ तो ये बहुत भयानक साउथ, साउथ ये बहुत भयानक नॉर्थ, ये उस ये अट्रैक्ट होगा इधर, ये अट्रैक्ट होगा इधर, ये गिर जाएगा ऐसे करके बच्चों, यानी कि अगेन it becomes क्या, पैरेलल। तो ये this is south, this is north, देखो अट्रैक्टेड है। अब इन दोनों में क्या डिफरेंस होगा, तो बोलें कि दोनों जो है ना, जब रैंडमली ऐसे करके हैंग करोगे रॉड को सस्पेंड, ठीक है, ये धड़ाक से अलाइन होगा, तो धड़ाक से कौन होगा, तो बोले ये धीरे से समझो अलाइंड हुआ, और ये क्या हुआ, ये धड़ाक से अलाइंड हो गया, तो ये स्लोली गेट्स अलाइंड, ये फास्ट हो जाएगा अलाइंड, क्योंकि बहुत भयानक साउथ है, यहाँ खींच लेगा उसको, तुरंत तुरंत लाइन कर देगा। तो पारा से थोड़ा फेरो ज़्यादा अच्छा होता है, बस यही चीज़ है और क्या। If a rod of paramagnetic material is suspended freely between two magnetic poles, then it becomes parallel to the magnetic field. और ये वाला it also becomes parallel to the क्या है, magnetic field हो गया। तो थर्टीन नंबर प्रॉपर्टी ऐसा है। नेक्स्ट बच्चों आते हैं जरा, देखो लास्ट प्रॉपर्टी होगा मेरे ख्याल से ये, effect of temperature on susceptibility. Susceptibility का मीनिंग क्या होता है? ससेप्टिबिलिटी का मीनिंग होता है ना कि हम तार बांधते हैं तो कितना अच्छा मैग्नेट बनता है, बस सिंपल सा बात है। ज़्यादा अच्छा डाइपोल सब अलाइंड हो गया तो बहुत अच्छा मैग्नेट बना, ठीक, यानी कि काय बहुत ज़्यादा तो बहुत अच्छा मैग्नेट बन रहा है, है ना, प्लस तो मतलब उसी डायरेक्शन है, माइनस तो अपोजिट डायरेक्शन, बस इतना पता है हमें। बोलता है क्या, effect of temperature on susceptibility. अगर हम टेम्परेचर बढ़ाएंगे तो ससेप्टिबिलिटी पर क्या इफेक्ट पड़ेगा, यानी कि जैसे कि मान लो टेम्परेचर बढ़ाने से ससेप्टिबिलिटी पे क्या इफेक्ट पड़ेगा। तो मान लो बच्चों कि हमने तार बांधा, समझो जरा, एक समझ जाएंगे तो हो जाएगा। हमने तार बांधा, H equal to N I हमने किया, यहाँ पर रख दिया सब्सटेंस। अगर मान लो कि पैरा सब पैरामैग्नेटिक सब्सटेंस का उदाहरण ले तो ये इसी डायरेक्शन में क्या होता है, अलाइंड होता है, ठीक है। अब हमें पता है कि भाई सब अलाइंड इस तरफ है तो बहुत अच्छा मैग्नेट बना हुआ है, लेकिन अगर टेम्परेचर बढ़ाओगे तब क्या होगा? तो हमको समझ में आता है भाई अगर टेम्परेचर बढ़ाएंगे तो इसका जो अलाइनमेंट है वो क्या होगा, थोड़ा सा वाइब्रेट करेगा, है कि नहीं। और जहां वाइब्रेट किया तो उसके जो डाइपोल जो बड़ा अच्छा से लाइन बना करके अलाइंड था वो अलाइनमेंट थोड़ा सा हिलेगा। अब हिला इधर उधर बच्चों तो कहानी खत्म, यानी कि बहुत अच्छा जो मैग्नेट बना हुआ है वो बहुत अच्छा मैग्नेट नहीं बनेगा, क्योंकि अलाइनमेंट थोड़ा इधर उधर रैंडमनेस थोड़ा सा हो गया। यानी समझ में आता है कि अगर टेम्परेचर बढ़ाएंगे तो ससेप्टिबिलिटी यानी कितना अच्छा मैग्नेट बनता है वो घटेगा।
यानी कि पैरामैग्नेटिक सब्सटेंस के लिए बच्चों टेम्परेचर बढ़ाओगे ये घटेगा, तो ये हो जाएगा क्या, इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू टेम्परेचर। क्या बात क्लियर है क्या? बहुत अच्छा से, एकदम सिंपल। पैरामैग्नेटिक सब्सटेंस के लिए chi is inversely proportional to temperature, ठीक है। देखो जरा, तो पैरामैग्नेटिक के लिए susceptibility is inversely proportional to its absolute temperature, इसी को बोलते हैं curie's law. मैडम क्यूरी ने ये लॉ दिया था पैरामैग्नेटिक सब्सटेंस के लिए। चलो एक एक करके देखते हैं, यहां पर बताता हूं जरा। तो पैरामैग्नेटिक सब्सटेंस के लिए हमने क्या देखा कि भाई क्यूरीज जो लॉ है वो क्या है बच्चों, तो बोले कि susceptibility is inversely proportional to temperature. तो यही ससेप्टिबिलिटी जो कांस्टेंट ऑफ प्रोपोर्शनलिटी हटाएंगे तो एक कांस्टेंट लगेगा सी, ठीक है। तो chi is inversely proportional ऐसे ये को हो जाएगा सी बटे T. What is C? Since madam Curie ने खोजा तो अपना नाम पर उन्होंने दिया, तो ये आज के बाद दुनिया बोलिए क्यूरीज कांस्टेंट। अगर मैंने दिया होता तो मैं लिखता ए बटे टी, तो अनिल्स कांस्टेंट पढ़ रहे होते, <laughs> नहीं दिया तो नहीं दिया, तो ये क्यूरीज कांस्टेंट हो गया, ठीक है। यही है curie's law. अब हमें पता है कि chi inversely proportional to temperature ऐसे है बच्चों, तो अगर इसका ग्राफ बनाना होगा काई वर्सेस टी का, तो ग्राफ कैसा बनाओगे सोचो। तो इनवर्स रिलेशन का ग्राफ कैसा बनता है, रेक्टेंगुलर हाइपरबोला। तो ग्राफ के लिए सबसे लास्ट पे चलते हैं, एक एक करके जो पढ़ते जा रहे हैं, अभी पैरा का बता रहा हूं सिर्फ। काय तो बोले भैया chi is inversely proportional to temperature होता है, कभी भी इनवर्सली अगर है तो ग्राफ बनी ऐसा, और उसका नेचर कैसा हो जाता है, बोलते हैं रेक्टेंगुलर हाइपरबोला। और इनवर्स रिलेशन जब ऐसे होता है इसका मतलब क्या है, जैसे टेम्परेचर बढ़ाओगे तो ड्रास्टिकली घटते जा घटते बहुत खतरनाक तरीके से घटते जाता है, बहुत खतरनाक तरीके से घटता है, तो रेक्टेंगुलर हाइपरबोला, ठीक है। अच्छा अच्छा, ये ऐसा हुआ। बोलते हैं क्या बच्चों, देखो ये समझ में आ गया ना पैरामैग्नेटिक, ठीक। डायमैग्नेटिक का क्या है, अब डायरेक्ट एक एक्सपेरिमेंटल चीज बताता हूं कि इसका susceptibility does not depend upon temperature. अब डायमैग्नेटिक में क्या है, उल्टा में अलाइंड है, तो वहां भी हमें फीलिंग लगता है कि यार टेम्परेचर बढ़ाएंगे तो उसका भी अलाइनमेंट जो है इधर उधर घसकेगा, तो हो सकता है थोड़ा सा ससेप्टिबिलिटी जो है जितना अच्छा से अलाइन था घटना चाहिए। लेकिन एक्सपेरिमेंटली देखा गया भैया नहीं घटता है, टेम्परेचर बढ़ाने पर कोई फर्क नहीं पड़ा, तो नहीं पड़ा तो नहीं पड़ा, यानी हुआ क्या होगा, चलो छोड़ो बच्चों क्या हुआ, समझ लो कि एक्सपेरिमेंटल है तो ये नहीं पता कि अब उसके अंदर कितना हम लोग घुस करके ये देखें, ठीक। तो does not depend upon temperature बस। तो बोले कि ससेप्टिबिलिटी अगर टेम्परेचर पर डिपेंड ही नहीं करता है तो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू टेम्परेचर के पावर क्या बोलोगे, जीरो, क्योंकि टी के पावर जीरो क्या होता है, तो बोले टी के पावर जीरो क्या होता है, वन, यानी उस पर डिपेंड ही नहीं किया, इंडिपेंडेंट ऑफ टेम्परेचर है ये। तो ऐसा भी सवाल में कभी पूछता है कि ससेप्टिबिलिटी जो है ना, how susceptibility depends upon temperature, चार ऑप्शन दे दिया, टी के पावर जीरो, टी के पावर वन, रूट टी ऐसे करके, तो भैया डिपेंड ही नहीं करता है। अब एक्सपेरिमेंटल देखा गया नहीं है तो नहीं है कि नहीं, ये देखा गया घटता है, वाइब्रेशन ऐसे ऐसे हुआ तो उसका डायपोल घसका तो भैया घट गया। फेरोमैग्नेटिक में क्या है, तो फेरोमैग्नेटिक में भी बच्चों देखो इसी के जैसा है ये, है ना, है तो इसी के जैसा, थोड़ा सा बस चेंजेस रहता है कि क्या बोलता है क्या इसमें जो है ना क्या है, खतरनाक तरीके से सारे डोमेन्स वाइज जो ना सब अलाइंड है एक तरफ, बहुत मतलब हजारों ऐसे करके अलाइंड है, तो बहुत भयानक मैग्नेट बना हुआ है in the direction of magnetic field, ठीक है। हम टेम्परेचर बढ़ाते हैं तो पता है कि इसका डाइपोल्स क्या होगा, थोड़ा वाइब्रेट किया इधर उधर रैंडमनेस बढ़ेगा, तो अपना फेरोमैग्नेटिक जो बिहेवियर है वो क्या होते जाएगा, धीरे धीरे कम, यानी टेम्परेचर बढ़ाते जाओ फेरोमैग्नेटिक बिहेवियर धीरे धीरे कम होता है। कैसे? तो उसको बोलते हैं स्टेडली, स्टेडली, धीरे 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 कम होते जाता है, ठीक। सोचो फेरोमैग्नेटिक क्या बहुत अच्छा बना हुआ है, अलाइंड है, टेम्परेचर बढ़ाते जा रहा है, कम होते जा रहा है फेरोमैग्नेटिक, कम होते जा रहा है फेरोमैग्नेटिक, टेम्परेचर बढ़ाते जा रहा है, कम होते जा रहा है, कम होते जा रहा है। भैया कम होते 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 एक टाइम ऐसा आता है, एक ऐसा टेम्परेचर आता है जिस समय कि इतना कम हो जाता है कि वो इसके बराबर हो जाता है। यानी ये क्या है, थोड़ा अलाइंड था ना, तो ये कम होकर के थोड़ा अलाइनमेंट इसमें बचता है बच्चों, तो उस पर्टिकुलर टेम्परेचर को बोलते हैं हम क्यूरीज टेम्परेचर। सब मैडम क्यूरी का ही खोज किया हुआ है। बोले what is Curie's temperature? बोले क्यूरीज टेम्परेचर वो टेम्परेचर होता है जब फेरोमैग्नेटिक सब्सटेंस को ना हम करते क्या है, टेम्परेचर बढ़ाते जाते हैं, जीरो से बढ़ाते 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 एक ऐसा टेम्परेचर आता है ना कि इसका डाइपोल्स इतना रैंडमनेस हो गया कि सच that जो है ना फेरोमैग्नेटिक बिहेवियर प्रॉपर्टी सब खत्म कर दिया, बन जाता है पैरामैग्नेटिक, और पैरामैग्नेटिक थोड़ा अच्छा आदमी है। That temperature is known as Curie's temperature, T suffix C से हम डिनोट करते हैं, ठीक है। तो एक लाइन लिखा हुआ जो susceptibility does not change according to Curie's law. Curie's law का मतलब ही होता है बच्चों की एकदम डायरेक्ट इनवर्स रिलेशन फॉलो कर दे, डायरेक्ट, तो समझो कि curie's law. तो बोला कि डायरेक्टली ऐसे फॉलो नहीं करता है, ठीक है, अलग लॉ ओबे करता है, Curie Weiss law, W E I double S, scientist का ही नाम है, curie weiss law को फॉलो करता है। देखते हैं कि क्या जो लाइन्स है ना एक एक करके सबको देखते जाओ। तो देखो ससेप्टिबिलिटी कैसे डिक्रीज किया, ससेप्टिबिलिटी मतलब कितना अच्छा मैग्नेट बना, ठीक है, डिक्रीजेस स्टेडी धीरे धीरे with the rise in temperature, और धीरे धीरे खत्म हो जाता है उसका प्रॉपर्टी। तो above a certain temperature known as क्या, क्यूरी टेम्परेचर, उसके ऊपर अगर और किए ना तब तो भैया पैरामैग्नेटिक बन गया, तो the ferromagnetic substance becomes paramagnetic. Clear? तो कौन सा टेम्परेचर पर वो होता है जो भैया फेरोमैग्नेटिक अपना प्रॉपर्टी खत्म करके पैरामैग्नेटिक बनता है? बोले आयरन का देखो कितना होता है Curie temperature, seven hundred seventy degree centigrade. अरे भाई सौ डिग्री सेंटीग्रेड तो पानी खोलता है, उसमें तो हाथ जल जाएगा। इस सेवन सेवेंटी डिग्री सेंटीग्रेड पर जा करके आयरन आयरन नहीं रहता है, कुछ और बन जाता है। Nickel three fifty eight degree centigrade, cobalt eleven hundred twenty one degree centigrade पर ऐसा होता है, ठीक है। आ जाओ, जितना चीजें सब पढ़ ही लो भाई। तो curie weiss law क्या है बच्चों, इसका जरा मैं एक जरा ये समझाता हूं, देखो कैसे समझोगे। ये है टेम्परेचर, तो बोलते हैं लेट टेम्परेचर अभी है जीरो डिग्री सेंटीग्रेड, ठीक है। तो यहां पर सब्सटेंस कैसा है, फेरो फेरोमैग्नेटिक। मैं टेम्परेचर कर रहा हूं ऊपर बढ़ा रहा हूं, ठीक है, बढ़ाते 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 टेम्परेचर इंक्रीज करते जा रहा हूं, करते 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 एक ऐसा टेम्परेचर आता है जहां पर इस साइड देखोगे सब क्या है, ferro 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 ferro, लेकिन एक ऐसा पर्टिकुलर टेम्परेचर आता है बच्चों जब T equal to T C हो जाए क्यूरीज टेम्परेचर, इस जगह पर अंदर देखोगे तो यहां पर है फेरो, लेकिन इससे ऊपर अगर कर दिए ना तो यह कैसा बन जाता है, पैरामैग्नेटिक बन जाता है, सही है। और मैं कर क्या रहा हूं, मैं टेम्परेचर बढ़ाते जा रहा हूं, बढ़ाते जा रहा हूं, बढ़ाते जा रहा हूं। मान लो कि ये टीसी जो है ना, मान लो समझने के लिए बता रहा हूं, मान लो कि ये पचास डिग्री सेंटीग्रेड है, ये लेट उदाहरण के तौर पर कि पचास डिग्री पर आए ना तो फेरोमैग्नेटिक खत्म हो गया भैया, पैरामैग्नेटिक बन गया, इतना वो वाइब्रेशन ये सब सब हुआ ना, खत्म हो गया उसका पैरामैग्नेटिक, ठीक है। बोलता है क्या यहां तक कैसे हो रहा था बच्चों, तो टेम्परेचर बढ़ाते थे ना ये, तो काय डिक्रीज करता था, कैसे, स्टेडली, धीरे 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 क्या करता था, डिक्रीज करता था। लेकिन इसके ऊपर जब गए, किसके ऊपर, टीसी के ऊपर, तो टीसी के ऊपर कोई भी टेम्परेचर ले लो, तो लेट बोलते हैं कि टी इक्वल टू कितना, मान लो तिरेपन डिग्री सेंटीग्रेड, ठीक है। तो यानी कि इसके ऊपर कितना डिग्री हम गए, इसके ऊपर बताना, इसके नीचे तो कहानी अलग है, स्लोली जो है स्टेडली मतलब धीरे धीरे घटता है, लेकिन इसके ऊपर तो कितना तीन डिग्री ऊपर गए, तो इस टेम्परेचर को लिखोगे कैसे सोचो, तो बोले टीसी से कितना ऊपर है, तो बोले भैया लिखेंगे तिरेपन डिग्री सेंटीग्रेड माइनस कितना है पचास डिग्री सेंटीग्रेड। तो इसको लिखोगे क्या बच्चों सोचो, किसी भी टेम्परेचर को तिरेपन, चौवन, पचपन को क्या लिखोगे, टी, और हम यहां से कितना ऊपर है तो तिरेपन माइनस पचास, चौवन माइनस पचास, यानी कि टी माइनस टी सी लिखना पड़ेगा कि कितना यहां से ऊपर गए हो, तो यहां से ऊपर गए हैं तो उसको क्या लिखेंगे, टी माइनस टी सी, जो कि बताएगा यहां से कितना ऊपर गए हो। तो बोलता है यहां से अगर एक डिग्री ऊपर भी अगर जब पैरामैग्नेटिक में एंटर कर गए ना, ये रीजन कौन सा रीजन है, पैरामैग्नेटिक, और जैसे ही पैरामैग्नेटिक में एंटर करते हैं curie's law ओबे स्टार्ट हो जाता है। यानी कि यहां से जितना भी ऊपर जाओगे, मान लो तीन डिग्री, चार डिग्री, पांच डिग्री, उसको लिखेंगे तो टी माइनस टी सी ही, मान लो पचपन हो गया तो भैया पचपन माइनस पचास ये ठीक है कितना, चार मतलब पांच डिग्री ऊपर गए तो उसको लिखेंगे टी माइनस टी सी। तो ये रीजन कौन सा है, तो ये रीजन ऑफ क्या है, पैरामैग्नेटिक। कैसा है रीजन, पैरामैग्नेटिक। और इसमें हम लोग जानते हैं कि कैसा होता है, क्यूरी लॉ ओबे होता है बच्चों, inverse relation directly rectangular hyperbola. तो ये बोलेंगे क्या, chi is inversely proportional to T होगा। क्या होगा, chi inversely proportional to T. लेकिन सिंस इसके ऊपर की बात कर रहे हैं ना, पैरामैग्नेटिक तो इसके ऊपर है, तो इसके ऊपर के टेम्परेचर को टी माइनस टी सी लिखते हैं, हेंस यहां पर क्या लिखेंगे, टी माइनस टी सी लिखना पड़ेगा। और यही है क्या curie's law ना बोल करके क्या बोलते हैं, curie weiss law बोलते हैं, क्योंकि वेस ने भी आकर के कुछ थोड़ा सा ये बोला होगा ऐसा कुछ।
ठीक है। तो ये देखो जरा, ये जो काय है ना, ये प्रोपोर्शनलिटी हटाओगे कांस्टेंट लगेगा, सी डैश नाम दे दो, तो ये हो गया T minus T C. What is C dash? तो भैया सी डैश एक बस छोटा सा क्या है, कांस्टेंट ऑफ प्रोपोर्शनैलिटी है, constant of proportionality, constant of proportionality है ये, कांस्टेंट ऑफ प्रोपोर्शनैलिटी। समझ में आ गया? तो बस जीरो डिग्री से ऊपर जाते जाओगे भैया, फेरोमैग्नेटिक का जो है काय मतलब बहुत अच्छा जो मैग्नेट बना हुआ तो धीरे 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 घटते जाता घटते जाता घटते जाता है, ठीक है। एक ऐसा टेम्परेचर आता है जो फेरोमैग्नेटिक प्रॉपर्टी खत्म, पैरामैग्नेटिक बन जाता है, तो वो कहते हैं टी सी। अब उससे ऊपर जितना जाओगे ना, यानी कि टी माइनस टी सी वो है, जितना ऊपर जाओगे ना तो पैरामैग्नेटिक है, तो इन्वर्स रिलेशन है, होल्ड करता है। तो टी सी से ऊपर जाते हैं तो इन्वर्स रिलेशन, ठीक है। तो इसका ग्राफ कैसे बनाओगे, आ जाओ, इसका ग्राफ कैसे बनाओगे, तो बोलते हैं क्या, फेरोमैग्नेटिक के लिए बच्चों, फेरोमैग्नेटिक के लिए क्या है भैया, ये है जीरो डिग्री सेंटीग्रेड। तो पहले बढ़ाते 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 ना एक टेम्परेचर पर आओ, which is known as क्या, क्यूरिस टेम्परेचर। आओ क्यूरिस टेम्परेचर पर, आ गए क्यूरिस टेम्परेचर पर। उसके बाद जो है ना देखो यहां पर देखोगे तो कैसा बिहेवियर है, फेरो, लेकिन इसके अगर आगे टेम्परेचर जाते हैं टी माइनस मतलब ये टी सी से भी ऊपर, तो ये कैसा बन जाता है, पैरा। और जैसे ही पैरा रीजन में आते हैं ना, हम जानते हैं रेक्टेंगुलर हाइपरबोला होता है, तो यहाँ से ग्राफ कैसा बनेगा बच्चों, ऐसा बन जाएगा। तो what is this, this is chi is inversely proportional to T minus T C, Curie's Weiss law obey होता है, रेक्टेंगुलर हाइपरबोला ही ग्राफ होगा, बिल्कुल सेम। क्या है ये, रेक्टेंगुलर हाइपरबोला। अब क्या है ना कि कुछ भी चीज पढ़ो, चाहे एन सी ई आर टी से पढ़ो चाहे कोई भी किताब से पढ़ो, अब समझ में आएगा ठीक ठाक से, क्योंकि हर पॉइंट्स क्लियर हो गया ना, ठीक। तो ये फेरो रीजन था, वो पैरा। तो ये ग्राफ क्लियर हुआ क्या है, कैसे क्या है। और डायमैग्नेटिक में क्या था, काय बोले कि does not depend upon temperature. तो भैया टेम्परेचर पर जब डिपेंड ही नहीं करता है बच्चों, तो देखो जरा फॉर डायामैग्नेटिक के लिए क्या होता है, काय होता कैसा है, होता है नेगेटिव वैल्यू। तो negative value and small value होता है, होता है कि नहीं बोलो जरा, नेगेटिव वैल्यू और स्मॉल होता है। And chi do not depend, do not depend on temperature, ठीक है। तो टेम्परेचर पर डिपेंड किया ही नहीं काय का वैल्यू, और तो इसका मतलब नहीं किया तो होता कैसा है डायमैग्नेटिकली, होता है नेगेटिव वैल्यू एंड स्मॉल, यानी कि काय मान लो माइनस जीरो पॉइंट सेवन मान लो, तो माइनस जीरो पॉइंट सेवन कहाँ बनेगा, तो जीरो लाइन के नीचे, तो जीरो लाइन के नीचे बना दो और कांस्टेंट कर दो, तो this is क्या है, माइनस काय, किसके लिए, डायामैग्नेटिक के लिए यह है। क्लियर हुआ क्या? कांस्टेंट होगा, देखो कांस्टेंट है, टेम्परेचर पर डिपेंड नहीं कर रहा है, और जीरो के नीचे क्योंकि ये नेगेटिव एंड स्मॉल वैल्यू होता है।
तो ये Curie's law, Curie Weiss law, और कुछ कहीं लिखा था क्या? हाँ देख लेते हैं curie weiss law. देखो बच्चों क्या है definition wise, when temperature increases above the Curie temperature, ठीक है, a ferromagnetic substance becomes an क्या ऑर्डिनरी पैरामैग्नेटिक सब्सटेंस हो जाता है, whose magnetic susceptibility obeys the Curie Weiss law, है ना, chi inversely proportional to one बटे मतलब क्या बोलोगे टी माइनस टी सी। तो यहाँ पर ये लेक्चर होता है बच्चों खत्म, थोड़ा सा लेंदी लेक्चर हो गया, लेकिन कोई बात नहीं, चीज़ें समझ में भी आना चाहिए, है ना, वरना कि जल्दी रीड कर दिए तो उसे क्या फ़ायदा <laughs> है कि नहीं। चलो मिलते हैं अगले चैप्टर में बच्चों, वह है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन। अच्छे से पढ़ाई करते रहिए, thank you.